Hello friends, welcome to UPSC वाला, this is Sonia Ahuja और आज हम पढ़ने वाले हैं class 11th chapter 4 human capital formation in India. Okay, so before we start this let's have a small conversation. Class 11th के फर्स्ट चैप्टर में मैंने आपसे कुछ सवाल पूछे थे और आपने मुझसे कमेंट्स में कुछ सवाल पूछे थे, तो फटाफट हम उनके जवाब दे देते हैं। सबसे पहला सवाल था, what is the difference between aggregate output and GDP, और इसका बिल्कुल सही जवाब दिया है गिरीश पांडे जी ने, सोनल पांडे जी ने और आंचल गौरव जी ने। अब लेट्स uh, अंडरस्टैंड कि डिफरेंस होता क्या है। उसके लिए ना best way to understand it is let's first define it. ठीक है, एग्रीगेट आउटपुट क्या होता है? All goods and services produced. ठीक है, जितनी भी, जितने भी चीजों और सेवाओं का उत्पादन हुआ है वो कब? इन एन इकोनॉमी, किसी भी गिवन इकोनॉमी में, या अब आजकल इकोनॉमीज दो टाइप की होती है, तो नेशनल या इंटरनेशनल। तो हम बात कर सकते हैं एग्रीगेट प्रोडक्शन की, या तो सिर्फ किसी कंट्री के अंदर जैसे कि इंडिया, चाइना, यूएस, या तो फिर हम बात कर सकते हैं रीजनली कि भाई एशिया में कितना हुआ, अमेरिका में कितना हुआ, including all the countries, right. या हम ग्लोबल लेवल पर बात कर सकते हैं कि पूरी धरती पे कितना हुआ, सारी कंट्रीज का मिला के कितना हुआ। पर एक फिक्स इकोनॉमी की बात करेंगे, ठीक है। तो एक फिक्स इकोनॉमी में over a fixed period of time, और कब शुरू से चालू करें, कब से चालू करें गिनना नहीं, एक फिक्स पीरियड में, या तो वो फिक्स पीरियड होगा एक घंटे का, एक महीने का, एक क्वार्टर का, आधे साल का, पूरे साल का, एक फाइनेंशियल ईयर का, कुछ भी हो सकता है, बट वो फिक्स्ड अमाउंट, फिक्स टाइम होना चाहिए, ठीक है। So this is aggregate output, है ना। अब एग्रीगेट आउटपुट जो कॉन्सेप्ट है ये थ्योरेटिकल है, मतलब है ये, ये जनरली बात कर रहा है, बस उसकी तीन आ, ये डेफिनेशंस है, पार्ट है डेफिनेशन के कि भाई all service and goods include होने चाहिए, जो प्रोड्यूस हुए किसी एक पर्टिकुलर इकोनॉमी में होने चाहिए और एक गिवन पीरियड ऑफ टाइम में होने चाहिए, उसको हम एग्रीगेट आउटपुट बोलते हैं। उसका जो प्रैक्टिकल यूज होता है, जब प्रैक्टिकल तरीके से उसको एक्चुअली कैलकुलेट किया जाता है, वो होता है जीडीपी। कैसे समझाएं इसको? मुझे यूजुअली समझ में आती है चीज़ें जब, जैसे अगर मुझे कोई कॉन्सेप्ट समझना होता है, जब मैं economics पढ़ रही थी तब मुझे अगर कुछ नहीं समझ में आता था, I would ask my professor कि मुझे ना किसी और एग्जाम्पल से समझाओ, बिकॉज मुझे पैसे और इकोनॉमी के कंसेप्ट कभी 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 मिक्स मैच हो जाते थे। तो उन्होंने मुझे ये ज्योग्राफी के टर्म्स में समझाया था, and I am going to explain that to you, ठीक है। मान लो मैंने आपको बोला what is the content of water on earth, है ना, धरती के ऊपर कितना पानी है, तो आप क्या बोलोगे?
एक समय में उसकी डेफिनेशन क्या होगी वाटर ऑन, कि all area, area of all water bodies on a particular time. ये डेफिनेशन होगी भाई, क्या है, what, what is the definition of water on earth, कि अर्थ के ऊपर जितनी भी वाटर बॉडीज है, चाहे फिर वो लेक है, ओशन है, सी है, पॉन्ड है, जो भी है, रिवर है, वो सब एक पर्टिकुलर समय पे, क्योंकि चेंज होती रहती है, राइट? पॉन्ड सूखते हैं, नदियाँ सूखती है, कभी-कभी बहुत ज़्यादा बारिश का मौसम आता है तो बड़ी भी हो जाती है, तो एक फिक्स पॉइंट पर कितना एरिया पानी है उसको हम वाटर बोलेंगे अर्थ पर, राइट। जनरली हम बोल देते हैं यार टू थर्ड है कि ना अर्थ का दो तिहाई जो हिस्सा है वो पानी से भरा हुआ है, पर ये बहुत अप्रॉक्स है, क्यों? क्योंकि चेंज होता रहता है, राइट। उसके बाद मैंने बोला कि अच्छा तो क्या मैं ऐसा बोल सकती हूँ कि all seven oceans is equal to all water on earth? Yes and no. Yes, why? Because technically ocean बहुत ज़्यादा है ना हमारे यहाँ, राइट? ओशन का एरिया बहुत ज़्यादा बड़ा है, तो आप सारे ओशन को अगर कैलकुलेट कर लो तो आपको लगभग लगभग अप्रॉक्सीमेटली आइडिया हो जाएगा कि कितना पानी है, क्योंकि on other hand ponds, rivers बहुत कम है, right? We know that, uh, clean water is only 3% of the total water, right? तो आप एक तरीके से बोल सकते हो कि yes, uh, seven ocean almost equal to all water हो सकता है, but no, there are still some things missing. अब what if I tell you this water is liquid और सॉलिड? क्योंकि अगर लिक्विड बोल रहे हो तो ठीक है, पर solid then we are not counting glaciers, right? तो अब इसमें क्या हो रहा है, देखो डेफिनेशन क्या बोल रही है, ये थ्योरेटिकल डेफिनेशन है ना, थ्योरेटिकल डेफिनेशन बोल रही है कि भाई जितने भी लैंड पर अर्थ के सरफेस पर जहां पे भी पानी है एक पर्टिकुलर टाइम पे, उस सारे को अगर हम जोड़ दें तो वो हमें बता देगा कि सारा पानी कित-, कितना पानी है अर्थ के ऊपर, राइट। बट अगर हमें जानना है मोर डिटेल में, अगर हमें कोई, अ, प्रोसीजर करना है कि हमें, अ, यू नो प्रिडिक्ट करना है कि अर्थ में कितना पानी रहेगा, या हमें प्रिडिक्ट करना है कि भाई कितनी, अ, कितना लैंड मास है हमारे पास और कितना यूज़फुल है कि नहीं है, उसके लिए हमको पूरे अर्थ का लैंड मास लेके उसमें से पानी हटाना, अगर आपको ऐसे प्रैक्टिकल यूज़ करना है तो आपको थोड़ा और डेप्थ में जाना पड़ेगा कैलकुलेशन के। फिर आपको इसमें ना सी ऐड करने पड़ेंगे, फिर आपको इसमें पॉन्ड ऐड करने पड़ेंगे, फिर आपको इसमें रिवर्स ऐड करनी पड़ेगी, फिर आपको टाइम पीरियड देना पड़ेगा कि भाई मानसून में कैल-, कैलकुलेट करो क्योंकि मानसून में ज़्यादा होती है, अगर आप, अ, समर के टाइम में कैलकुलेट करोगे तो नदियाँ सूख जाती है, कम मिलेगा, तो एक पर्टिकुलर फिक्स टाइम पीरियड रखना पड़ेगा। उसमें भी क्या होता है, अलग-अलग चीज़ें होती है, जैसे अभी देखो रिसेंटली एक डैम टूट गया नॉर्थ ईस्ट इंडिया में, right, that completely change the amount of water we exist, क्योंकि कई सारा लैंड जो यूजुअली क्या था।
एक लिविंग स्पेस थी, गांव था, वो कंप्लीटली पानी के अंदर चला गया। तो उ-, उस in that moment that place became water body, right. तो ऐसे तो कभी भी चेंज होता रहेगा। फिर उसमें लिक्विड सॉलिड की बात आ जाएगी तो क्या ग्लेशियर्स को काउंट करोगे, फिर पूरा तो आइसलैंड ही हालात चला जाएगा, क्योंकि ग्रीनलैंड, सॉरी ग्रीनलैंड पूरी कंट्री कवर्ड इन आइस है। तो अब आप सॉलिड पानी की बात कर रहे हो या लिक्विड पानी की बात कर रहे हो? तो क्योंकि अगर आप सॉलिड पानी की बात कर रहे हो तो फिर what about the mountains that are covered in snow, तो उसको लैंड मानोगे या वाटर मानोगे? अगर एक पहाड़ है उसके ऊपर स्नो है तो उसको आप वाटर बॉडी मानोगे या लैंड मानोगे? क्योंकि टेक्निकली तो पानी है, उसके ऊपर बर्फ is form of ice, ice is a form of water, right. तो इस तरीके से क्या हुआ, थ्योरेटिकल डेफिनेशन और प्रैक्टिकल डेफिनेशन में बहुत डिस्टेंस होता है। वैसे ही जीडीपी और एग्रीगेट प्रोडक्ट में, आउटपुट में डिफरेंस यही है कि थ्योरेटिकली जब हम बात करते हैं तो ये है आपका all good services in an economy in a fix period, aggregate output. But GDP is when you actually go into the nitty-gritties and actually calculate it in terms of money. तब हम बात करते हैं जीडीपी की। उसमें बात, फिर उसके बाद हम एग्रीगेट इनकम की बात करते हैं। इसमें भी कई सारी चीज़ें होती है देखो, क्योंकि अब जब हम गुड्स और सर्विसेज की बात कर रहे हैं तो फिर क्या, जैसे अब इंडिया का जीडीपी कैलकुलेट कर रहे हैं तो क्या हम उसमें अप-, अ, डिफ-, अ, क्या बोलते हैं उसको, डेप्रिसिएशन ऐड करेंगे या नहीं, इन्फ्लेशन एडजस्ट करेंगे या नहीं, टैक्सेस ऐड करेंगे या नहीं, फॉरेन से जो गुड प्रोड्यूस्ड हो रहा है इंडिया के नाम, इंडिया के, अ, सिटीजन द्वारा, उसको ऐड करेंगे या नहीं, ठीक है। और किस गिवन पीरियड में बात करेंगे, क्या हम फर्स्ट जनवरी से थर्टी सेवन के बीच में बात करेंगे या हम इंडियन फाइनेंशियल ईयर के बारे में बात करेंगे। तो ऑल दीज थिंग्स, जो छोटी छोटी चीज़ें होती है ना, जो एक्चुअली आपको कंसिडर करनी पड़ती है। और ये कंसिडरेशन कहाँ से आता है? It all depends on what you want to find out. If you want to find out the position of India in the world, then you will calculate everything, है ना। यू विल कैलकुलेट कि अगर फॉरेनर ने इन फॉरेनर ने यहाँ पे आके पैसा कमाया तो वो भी आप माइनस करोगे, और फॉरेनर ने यहाँ पे आके दूसरों को पैसा दिया तो वो भी टूरिज्म आप इंक्लूड करोगे as you know part of income. अगर आप दिखाना चाहते हो कि हमारी इकोनॉमी कितनी बड़ी, तो आप फॉरेन में जो इंडियंस प्रोड्यूस कर रहे हो उसको भी अपने इसमें दिखाएंगे, राइट। बट अगर आप कैलकुलेट करने की कोशिश कर रहे हो कि भाई आपका, आपको ये नहीं दिखाना है कि वर्ल्ड में इंडिया कितनी बड़ी इकोनॉमी है, बट आपको देखना है कि भाई विद इन द कंट्री क्या हो रहा है, तो फिर आप बाहर की चीज़ों को इंक्लूड नहीं करोगे ना, फिर आप फॉरेन इनकम को इंक्लूड नहीं करोगे, क्योंकि foreign income, foreign investment foreign होता है। हम देखना चाहते हैं कि घर के अंदर कितना प्रोडक्शन हो रहा है, तो आप बाहर की फॉरेन इन्वेस्टमेंट और जो एन आर आईज हैं जो वो प्रोड्यूस कर रहे हैं चीज़ें, उनको आप एक्सक्लूड कर दोगे। कॉन्सेप्चुअली, थ्योरेटिकली हम बात करते हैं तब चीज़ों को बहुत सिंपल रखा जाता है, ठीक है। बट जब हम प्रैक्टिकली उनको कैलकुलेट करने आते हैं ना, तो बहुत सारे फ्लक्चुएशंस होते हैं एक जीडीपी में।
डिसइन्वेस्टमेंट होता है, डेप्रिसिएशन होता है और things just close down, market falls sometime, right? So and लोग टैक्स इवेजन करते हैं। तो ये सब चीज़ें जो होती है ना, इनको इनको इंक्लूड करना है या नहीं करना है, इस बेसिस पे डिसाइड होता है कि क्या, like what will be considered a GDP, what will be considered a GNP and so on. Okay, so I hope this is clear. Let's move on to the next question. What happened in Suez Canal in 2021 that affected the world trade? Uh, Harshita, Siddharth, Shraddha Sahu and Abhishek Patel, आप सबने बिल्कुल सही जवाब दिया है। एवरग्रीन एक कंटेनर था जो सुएज कनाल में फंस गया था छः दिन के लिए। uh, एक विंड स्टॉर्म, सैंड स्टॉर्म आई थी, उसके कारण द शिप के जो लोग थे ना, इट्स अ कंटेनर शिप, उसका कंट्रोल छूट गया शिप के पायलट से एंड वो शिप जो है सुएज कनाल में ऐसे आड़ी अटक गई। Okay, and it sort of stop the business for six days and it was a huge deal because Suez Canal हमेशा से ही बहुत इंपॉर्टेंट जगह रही है for its you know since like last two hundred years. It जब से वो बनी है तब से और उसके पहले से भी वो एरिया बहुत इंपॉर्टेंट रहा है बिकॉज इट इट बहुत सारा ट्रेड दुनिया का वहाँ से जाता है। तो जब वो छः दिन के लिए बंद हो गई ना, इट सॉर्ट ऑफ हमको रियलाइज़ करा दिया उसने एक सेकंड में कि भाई हमारा ट्रेड जो है, हमारी ज़िंदगी जो है, जो हम जीते हैं, वो कितनी डिपेंडेंट है इंटरनेशनल ट्रेड पे। क्योंकि सडनली सप्लाई चेन इशूज, आपको लगता है कि अच्छा ओ उसमें तो कारें थी, लग्जरी कारें, मान लो हमें क्या करना, हमें क्या फ़र्क पड़ता है लग्जरी कारें से, या फिर उसमें तो अरे फ़ोन और वो थे, उससे हमें क्या फ़र्क पड़ता है। वी माइट थिंक दैट कि अगर जो शिप अटकी है उसमें या उसके कारण जो रुकी हुई शिप है उसमें जो सामान है उससे हमें क्या फ़र्क पड़ता है, बट हमारी इकोनॉमीज इतनी इंटरकनेक्टेड है ना कि अगर एक चीज़ में भी डिले हो जाता है ना तो उसका रिपल इफेक्ट पड़ता है। ठीक है, अगर लोगों का सामान रुक गया कंपनीज़ का, तो क्या होगा, वो कंपनीज रुक जाएगी, उसमें काम करने वाले एम्प्लॉयज़ रुक जाएंगे, वो एम्प्लॉयज़ रुक जाएंगे तो उसका असर सीधे इकोनॉमी पे पड़ेगा बिकॉज एवरीवन इज़ कनेक्टेड. जो जो एम्प्लॉयज़ उस कंपनी में काम कर रहे हैं वही तो खर्चा कर रहे हैं मार्केट में जाके, तो उनके पास पैसा नहीं है तो फिर मार्केट में पैसा नहीं जाएगा। तो ऐसे करके ना रिपल इफेक्ट होता है हर इंस्टेंस का। और जितना ज़्यादा ग्लोबलाइजेशन में हम एक दूसरे से कनेक्ट होते जा रहे हैं ना, as the world, the more we are becoming inter interdependent. So even a small collapse in one country like say Israel, Israel Palestine war जो अभी हुआ है, या यूक्रेन रशिया इशू जो हुआ था, these things used to not affect us ten year, मतलब पचास साल, आज से पचास साल सौ साल पहले तक हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता था अगर किसी एक जगह पे वॉर हो रहा है तो। छोटा मोटा अगर वॉर हो रहा है तो, बड़ा होता था तो फ़र्क पड़ता था, बट छोटा मोटा वॉर हो रहा था तो हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, it never reached us. But now we have become so interconnected that even a small incidents somewhere can have a huge impact on our lives. So let's move on for to this chapter. हम पढ़ते हैं ह्यूमन कैपिटल के बारे में। अब ह्यूमन कैपिटल है क्या? हमने ह्यूमन कैपिटल क्लास नाइन्थ में ऑलरेडी पढ़ रखी है। What is the word human? तो मतलब होता है इंसान।
और कैपिटल मतलब होता है पूंजी, राइट, है ना। हमने ये दोनों चीज़ें तब पढ़ी थी जब हम बात कर रहे थे किसकी, modes of factors of production. याद है जब हम फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन की बात कर रहे थे तब हमने बोला था कि there are four things very important for production. किसी भी तरीके का उत्पाद करने के लिए चार चीज़ों की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है। वो कौन सी है चार चीज़ें? सबसे पहले है land, land as in natural resources, है ना, लेबर, कैपिटल एंड नॉलेज। ठीक है, तो कैपिटल में दो टाइप की कैपिटल हमने बात करी थी, एक तो कैश और एसेट, ठीक है, मतलब फ्लोइंग कैपिटल और एसेट फिक्स्ड, फिक्स्ड कैपिटल। और उसके बाद हमने बात करी थी तो, और लेबर में हमने बात करी थी, अ, श्रम जो है उसकी, और लैंड तो नेचुरल रिसोर्सेज के बारे में बात करी थी कि कैसे कुछ नेचुरल रिसोर्सेज फाइनाइट होते हैं, कुछ इनफाइनाइट होते हैं, है ना। पर हमने याद है इन तीनों के बाद लास्ट में नॉलेज और इंटरप्राइज की बात करी थी। This is what we are going to talk about in human capital. ठीक है, जैसे मैंने आपको बताया था कि भाई किसी ने मुझे एक लैंड दे दिया क्या लो इस पर खेती करो, उसके बाद उन्होंने मुझे दो लेबर भी ला के दे दिए कि आपकी मदद करेंगे, ठीक है, उन्होंने मुझे पैसा भी दे दिया, उस पैसे से मैंने ट्रक वगैरह सीड्स वगैरह सब खरीद लिया, बोरिंग वोरिंग। बट उसके बाद भी अगर हम, मैं और वो जो दो लेबर है मेरे साथ में, हम तीनों को अगर खेती का नॉलेज नहीं है तो हम खेती नहीं कर पाएंगे, right. And, and to be honest, मेरे घर में दस पॉट है, फ्लावर पॉट, और मैं उनसे परेशान हूँ क्योंकि they just, I am watering them every day but they still don't live very long and I don't understand what I am doing wrong. तो मतलब सोचो अगर मैं दस पौधों को नहीं जिंदा कर पा रही हूँ तो मैं एक खेत क्या जोतूंगी, राइट। तो अगर मेरे पास खेती करने की जो नॉलेज है वो नहीं है, एंटरप्राइज उद्यम नहीं है, मीन्स जो रिस्क होती है कुछ भी करने के साथ में, कुछ भी आप चीज़ करना चाहो तो उसके साथ में आपको उसका नॉलेज होना चाहिए, नहीं तो आप ख़राब कर दोगे, राइट। आपको उतना आउटपुट नहीं मिलेगा या आप उसमें से जो कमाना चाह रहे हो वो नहीं कमा पाओगे। हो सकता है मैं खेती कर लूँ, लेकिन compare to a seasoned farmer जिसके पापा के पापा ने के पापा ने उसको सम-, सिखाया कि खेती कैसे करते हैं, जो मतलब हवा के रुख से समझ जाते हैं कि भाई अच्छा अब बारिश आने वाली है, ऐसे लोगों से कंपेयर में मैं उतनी अच्छी खेती नहीं कर पाऊंगी ना, unless I have the knowledge of it, right. तो ये नॉलेज जो है ना, इसी को, इस इंटरप्राइज को, इसी को हम ह्यूमन कैपिटल बोलते हैं। और हम बात करेंगे थोड़ा डिटेल में कि ह्यूमन कैपिटल होती क्या है। So before starting this no, let's talk about ये कॉन्सेप्ट, uh, समझने से पहले लेट्स टॉक अबाउट कोई भी काम अगर करना है, कुछ भी आपको प्रोड्यूस करना है, ठीक है, मान लो you want to open a shop और आपको एक बिजनेसमैन बनना है, सो उसको बनने के लिए आपको क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। मतलब ऐसी चीज़ आपको बेचनी है जो आ, आप आज तक कभी नहीं हुआ, एकदम नई चीज़ आप कर रहे हो। तो सबसे पहले you will need some sort of intelligence, ठीक है, आपको सबसे पहले मेंटल कैपेसिटी लगेगी। Sorry, what is the first thing you will need? Mental capacity क्या होता है भाई? आपके अंदर उतना दिमाग होना चाहिए ना कि आप समझ सको कि भाई, जैसे आपको कोई नई शॉप खोलनी है तो आपको जाके पहले रिसर्च करनी पड़ेगी कि भाई उस टाइप की कौन सी शॉप्स खुली हुई है, वो लोग कौन सा माल बेच रहे हैं, कितने में बेच रहे हैं, कौन प्रोड्यूस कर रहा है, कौन होलसेल में बेच रहा है, कहाँ से मंगवा रहा है, डिमांड है या नहीं। अगर आप किसी गांव में जाके किसी लग्जरी गुड की दुकान खोलोगे तो क्या वो चलेगी? नहीं चलेगी, ऑब्वियसली बात है। तो ये सब करने के लिए मेंटल नॉलेज चाहिए, कैपेसिटी चाहिए, ब्रेन, ठीक है। तो इस, इसके अलावा आप इसको बोल सकते हो, what are the forms of it? It's like experience and expertise and, uh, एक और चीज़ आप बोल सकते हो कि इंटेलिजेंस, है ना। These are all, this is the first thing you need, right. आपको थोड़ा एक्सपीरियंस चाहिए, थोड़ा नॉलेज गेन करने की एबिलिटी चाहिए, आपको थोड़ा इंटेलिजेंस चाहिए। फिर what is the next thing you need? Second चीज़ की क्या ज़रूरत है? सेकेंड चीज़ जो अगर आपको कुछ भी नया चीज़ खोलना है तो you need, you need business acumen जो है उसको हम कंसिडर करेंगे मेंटल कैपेसिटी में ही, ओके। बट मतलब जो भी ब्रेन से रिलेटेड चीज़ें आपको चाहिए ना बेसिकली, उसको हम एक साथ यहाँ जोड़ लेते हैं। सेकंड में हम बात कर रहे हैं एजुकेशन की। अब देखो, आप अगर शॉप खोलने जा रहे हो और आपको वन प्लस वन टू है ये कैलकुलेट करना नहीं आता है तो बहुत दिक्कत होगी। एक दुकान खोलने के लिए आपको बेसिक मैथमेटिक्स आना चाहिए, बेसिक लैंग्वेज आना चाहिए, थोड़ा बहुत लिखना आना चाहिए, राइट, बेसिक एजुकेशन चाहिए। उसके बाद ट्रेनिंग चाहिए। अब मान लो कोई इंसान है जो पूरी ज़िंदगी कहीं पहाड़ों में, में रहा है, उसको सडनली आप आके दिल्ली के चांदनी चौक में छोड़ दोगे तो थोड़ा बनना नहीं जाएगा वो, क्योंकि ही इज़ नॉट और she is not use to this. तो थोड़ी सी ट्रेनिंग चाहिए होती है कुछ भी करने के लिए, थोड़ा सा एजुकेशन चाहिए होता है। तो और this together is is in a way sort develop skill. एक तरीके से कोई स्किल डेवलप करने की हम बात कर रहे हैं, कुछ भी करने के लिए, चाहे वो पब्लिक इंटरेक्शन हो, लोगों से बात करना हो, अपने आप को अच्छे से तैयार करके, जैसे इंटरव्यू देने जाना भी एक कला है, है ना, to get ready and talk. लोगों के बीच में, चार लोगों के बीच में बात खड़े होकर आप बात कर सको, लोग जो बोल रहे हैं उसको समझ सको, उनसे you know back and forth कर सको, ये भी एक स्किल है। तो जितनी भी स्किल जो है जो लर्न की जा सकती है, देखो मेंटल कैपेसिटी के ऊपर ना हमारा ज़्यादा कंट्रोल नहीं होता है, क्योंकि जो भगवान ने दिया है वो दिया है, पर उसको इन्हांस करने के लिए हमें चाहिए होती है एजुकेशन। तो this is the second concept जो हमें चाहिए। अगर कुछ भी हमें प्रोड्यूस करना है, चाहे गुड हो सर्विस हो, अगर कोई भी बिजनेस हमें खोलना है, कुछ भी करना है, तो उसके लिए सेकंड चीज़ हमें क्या चाहिए होगी? Education. Then what is the third thing we need?
हेल्थ। देखो, as sad as this is, but if you are mentally and physically ill, अगर आप दिमागी तरीके से या शारीरिक तरीके से स्वस्थ नहीं है तो आपके लिए काम करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। आज के टाइम में आप जहाँ घर रह रहे हो, जहाँ आपको काम करने जाना है, उसके बीच में अगर ट्रैवल करना हो, and if you do not have the capacity to do it, then you won't be able to start a business, right? तो एक तरीके से फिजिकल और मेंटल हेल्थ यहाँ पे आती है, वो भी ज़रूरी है कि you have all of this. Then अच्छा, ये तो हो गई चीज़ें जो हमें चाहिए, बट व्हाट अगर आपके पास वन टू थ्री है तो आप बिजनेस तो स्टार्ट कर लोगे, लेकिन उस बिजनेस को प्रोग्रेस करने के लिए, बिजनेस तो स्टार्ट हो गया, ठीक है, बढ़िया, इन दिनों में अब आप चाहते हो वो उसमें प्रोग्रेस कैसे होगी, बिजनेस अच्छा कैसे चलेगा, बढ़ेगा कैसे, ग्रोथ कैसे होगी। तो ग्रोथ करने के लिए it is important that you have, what is the fourth thing we call as, you have to have values. ठीक है, कौन सी values? Loyalty, you should have punctuality, trust. ठीक है, अगर आप मान लो आपने, आपके पास ये सब है और आपने खोल लिया, लेकिन अगर आपकी सोसाइटी में आ, आप अगर जाने जाते हो एज अ पर्सन जो बहुत लेज़ी है, जो बहुत यू नो चंट है, जिस जिसको बोल सकते हो ना कि लोग ट्रस्ट नहीं कर पाते हैं, उसकी उसके वो टाइम समय से पैसे नहीं देता, समय से सामान नहीं टलकाता रहता है या झूठ बोल के सामान दे देता है और हद से ज़्यादा तारीफ़ करता है सामान की, अरे ये तो बहुत बढ़िया है, इधर चीन से आया है, ऑल दिस, और मतलब फालतू चीज़ें बेच देता है ऐसे में। अब अगर मार्केट में आपकी वैल्यूज़ पता चल जाए तो फिर लोग आपसे, आपकी प्रोग्रेस नहीं हो पाएगी, आपकी ग्रोथ नहीं हो पाएगी, राइट। और हम ये सब चीज़ें कहाँ सीखते हैं? या तो हम अपने घर पे सीखते हैं या एजुकेशन के थ्रू सीखते हैं, right. We learn about the importance of loyalty, punctuality and so on. उसके अलावा और भी चीज़ें होती है। फिफ्थ जो हम बोल सकते हैं हमें चाहिए वो है एबिलिटी टू, बोलते हैं ना कि जैसे मान लो आपके पास ये सब है, आपके पास मेंटल कैपेसिटी भी है, एजुकेशन भी है, हेल्थ भी है और आपकी वैल्यूज़ भी अच्छी है, ठीक है, लेकिन आपके अंदर ना वो भाव नहीं है कि मुझे कुछ करना है। आपको बस ऐसा लगता है कि हाँ हो रहा है ना, चल ठीक है, चल रहा है, अच्छी बात है। You don't you don't feel like a person who wants to know more. Curiosity नहीं है, कुछ नया करने का पैशन नहीं है, ठीक है, तो then there will be no growth. You can not expect growth from a person who doesn't have passion for what they are doing.
For example there are teachers who can stand here and just simply read the, मैं मैं खड़े होकर यहाँ पे पूरी ncert as it is पढ़ दूँ तो वो भी एक तरीके की टीचिंग हुई। But unless I make a lot of effort to make my concept clear, it will not be good. और अगर मैं इस जॉब में इंटरेस्टेड नहीं हूँ, मैं टीचिंग में इंटरेस्टेड नहीं हूँ, तो मैं वो मेहनत नहीं कर पाऊँगी ना, क्योंकि मेरे अंदर वो मेहनत करने की इच्छा ही नहीं आएगी, right. So for any work that you are doing, कुछ भी करने के लिए आपको उसको लेकर पैशन की ज़रूरत होती है, थोड़ी सी इंजीन्यूटी चाहिए होती है, है ना, थोड़ी सी क्यूरियोसिटी चाहिए होती है, थोड़ा सा जो बोलते हैं ना नीड फॉर समथिंग न्यू, ठीक है। अब जैसे कोई इंसान है जिसने अपनी पूरी ज़िंदगी बहुत ही ख़राब तरीके से बिता दी, तो वो कई बार बड़े होके ना they don't want to achieve greatness, they just want to survive, है ना। अगर आपका बहुत ख़राब बचपन रहा है, बहुत गरीबी में बिताया है ना, तो कई बार कुछ लोगों को लिए वही एक्सपीरियंस एक वो बन जाता है कि that pushes them to do great things, right. हमने कितनी बार सुना है, जैसे अंबानी है, वो पेट्रोल पंप पे काम करते थे वो, उनके father, right, and today it is one of the richest family, right. तो कुछ लोगों को वही एक्सपीरियंस पैशन देता है बहुत कुछ करने का, बट कहीं ना कहीं कुछ लोगों को वो दबा भी देता है कि you know they just don't want to do anything, they just want to exist. अगर कोई वॉर वॉर टॉन एरिया में जिया है, ऐसी जगह पे रहा है जहाँ मतलब हमेशा से लड़ाइयाँ होती रह रही है, गुंडा राज है, तो उन लोगों के इसमें ना उनको आदत पड़ जाती है कि हमें बस ज़्यादा क्यूरियस नहीं होना है, क्योंकि हमको पता है क्यूरियोसिटी में जाओगे तो कुछ ना कुछ ख़राब हो जाएगा। तो अगर आपके पास वो नहीं है तो भी एक अच्छा बिजनेस स्टार्ट करना would be difficult, right. So all of these things, these can not be earned, पैसा दे के नहीं ली जा सकती ये सब चीज़ें, ये सब चीज़ें नेचुरली एग्जिस्ट नहीं करती है। और मेहनत से कुछ चीज़ें आप कर सकते हो बट सारी नहीं, पैशन मेहनत से नहीं आता, ठीक है। पैशन आना चाहिए नेचुरली। आप अगर मेहनत से आप एजुकेशन ले सकते हो लेकिन स्किल डेवलप नहीं कर सकते, ठीक है। आप मेहनत करके वैल्यूज डेवलप नहीं कर सकते, वैल्यू इनहेरेंटली आती है, ठीक है। तो हाँ, you can change and become a lot of things, but उसके लिए बहुत सेल्फ रिफ्लेक्शन चाहिए होता है। तो हम बात कर रहे हैं इन चीज़ों की जो कि नेचुरल रिसोर्सेज नहीं है, जो पैसे से नहीं खरीदे जा सकते और जो इंसान चाहे तो ले नहीं सकता कि मुझे चाहिए तो मैंने ले लिया। So now let's talk about the economist Alfred Marshall. इनका ये कोट है और इस कोट से हम समझेंगे the importance of human capital. But पहले थोड़ा सा अल्फ्रेड मार्शल के बारे में जान लेते हैं। He was a English economist जिन्होंने एक किताब लिखी थी बहुत famous, Principles of Economics, and he was one of the most famous micro economist of his time और उन्होंने कई सारे बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स के बारे में लिखा था। For example the ideas of demand and supply, marginal utility and so on. So he was one of the most famous uh, historical figures in economy, right? तो उन्होंने एक ये कोट दिया था और हम इस पर डिस्कस करेंगे। Uh, सबसे पहले he said that the wisdom of expanding public and private funds, public और private funds expanding on what education is not to be measured by its direct fruits alone. वो क्या बोल रहा है कि जो विजडम है इस बात की कि हमें अपने प्राइवेट और पब्लिक फंड्स, पैसा, मतलब नॉट नॉट ओनली सरकार बट लोगों को भी एजुकेशन पे पैसा खर्चा करना चाहिए और उसकी जो विजडम है या उसका जो आउटपुट है उसको सिर्फ डायरेक्ट फ्रूट में नहीं कैलकुलेट करना चाहिए कि भाई हमने पैसा लगाया तो हमें हमने अपने बच्चे की एजुकेशन में पैसा लगाया तो वो पढ़ा पढ़ लिख गया और फिर वो बड़ा हो गया, उसको अच्छी नौकरी मिल गई और वो अब हमें हमारे बुढ़ापे में हमें फाइनेंशियली सपोर्ट कर पाएगा। You should not just, that's the direct fruit of putting money in education, right? अपने बच्चों की एजुकेशन में पैसे डालने का डायरेक्ट फ्रूट ये होता है। पर क्या बोल रहा है अल्फ्रेड मार्शल कि हमें समझना चाहिए कि ये it's not just this, there are more positive benefits of putting money in education. Education में, शिक्षा में पैसा खर्चा करना, दोनों सरकार का और किसी पर्सनल इंसान का, प्राइवेट इंसान का, दोनों ही उसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है rather than just the direct one. It will be profitable as a mere investment. क्या है ये? It's it will it is it will be profitable as a mere investment to give masses of people much greater opportunities than they can generally avail for themselves. वो क्या बोल रहा है कि अगर सरकार और लोग मिलकर एजुकेशन पे पैसा खर्चा करेंगे तो वो ना सिर्फ अपने पैसे पैसे पे अपना पर्सनल फ़ायदा ले पाएंगे, but it's a investment in the masses. मतलब एक तरीके का ये इन्वेस्टमेंट है पूरी सोसाइटी में, क्योंकि it will give people greater opportunities. ठीक है, ये एजुकेशन लोगों को और ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ देगी जो जनरली अवेलेबल वो खुद से नहीं कर पाते। मतलब कि अगर वो खुद से किसी गांव में रह रहे होते दूर दराज के इलाकों में और उन्हें सपोर्ट करने के लिए कोई नहीं होता, एजुकेशन देने के लिए कोई नहीं होता, तो वो जो चीज़ें कर पाते वो उन वो कभी नहीं कर पाते। और वहीं अगर हम उन्हें एजुकेशन प्रोवाइड करते हैं तो people will be able to use their knowledge a lot more. ठीक है, so for by it means many who have died unknown, कई सारे लोग जो have died unknown are enabled to get start they needed to bring out their latent abilities. कि कई सारे लोग हैं जिनके अंदर बहुत लेटेंट एबिलिटीज़ है, मतलब क्या एक्चुअली में उनके अंदर बहुत सारी काम करने की शक वो है, आ, बोलते हैं ना, नेचुरली उनके अंदर बहुत सारी नॉलेज है या एबिलिटी है, पर क्योंकि उन्हें वो एजुकेशन नहीं मिली इसलिए वो उसको बाहर नहीं लेके आ पाए। तो जब पब्लिक एंड प्राइवेट लोग इन्वेस्ट करते हैं एजुकेशन में तो वो मासेस को वो एबिलिटी देती है कि वो अननोन नहीं मर जाएं, बट उनको वो स्टार्ट मिले ताकि वो अपनी इन कैपेसिटीज़ को, you know, जो लेटेंट एबिलिटीज़ है उसको यूज़ कर सकें। इसका मैं एक बहुत अच्छा एग्जांपल देती हूँ। एक बंदा है economist, he is a what you call it as evolutionary biologist, ठीक है, यही सेम कॉन्सेप्ट है, मैं समझा रही हूँ बट अपने एक सिंपल टर्म्स में। उसका नाम है स्टीफन जे गोल्ड, आप सर्च कर सकते हैं उसके बारे में। He is a evolutionary biologist. Basically वो पढ़ते हैं कि हमारी बायोलॉजी थ्रू इवोल्यूशन कैसे चेंज हुई, मतलब कि ओवर द पीरियड हमारे ह्यूमन की बायोलॉजी में क्या क्या फ़र्क आया जिससे हमारा इवोल्यूशन हुआ है। तो उस इनका नाम है स्टीवन जे गोल्ड। तो okay, so you know Stephen Hawking, नहीं Einstein, you know Einstein right, all of us know who Einstein is. जब आइंस्टीन की डेथ हुई थी ना तो उनके ब्रेन को स्टोर uh, करके रखा गया था uh, ताकि हम उसके ब्रेन के ऊपर uh, उनके ब्रेन को you know देख सकें और समझ सकें कि what made him so intelligence, कि उनके उनके दिमाग में ऐसा क्या था फिजिकली जो that made him so smart, so that we can understand how to make other smart, right. तो उन्होंने उसका ब्रेन जो है वो सेव्ड है, लोगों ने बहुत उसके ब्रेन की you know dissection किया और उसमें ना जानने की कोशिश करी कि भाई क्या था आइंस्टीन के ब्रेन में ऐसा जो वो इतना महान था, इतना आ, बोलते हैं ना, he was so so intelligent. तो स्टीवन जे गोल्ड ने एक बहुत अच्छी लाइन बोली थी कि I don't care कि आइंस्टीन का you know ब्रेन कितना बड़ा था या उसमें कितने कर्व्स थे या कितना हैवी था, बट मुझे ये नहीं पता कि उस चीज़ का, उस उस आइंस्टीन के ब्रेन का इतना बड़ा होना या हैवी होना, उसका कितना इम्पैक्ट था उसके इंटेलिजेंस पे, ये मुझे नहीं पता। लेकिन एक चीज़ मुझे पता है कि कई सारे लोग जिनके पास आइंस्टीन से भी ज़्यादा एबिलिटी थी, वो फैक्ट्रीज़ में, फील्ड्स में, स्वेट शॉप्स में अपनी ज़िंदगी भर लेबर कर करके मर गए। ठीक है, उसका बेसिकली वो क्या कहना चाह रहा है कि देखो, सिर्फ एबिलिटी होना काफ़ी नहीं है। आपके अंदर एबिलिटी होगी, आप बहुत स्मार्ट होगे, लेकिन उस एबिलिटी को नर्चर करना भी ज़रूरी है। और अगर उस एबिलिटी को नर्चर करने के लिए proper education, proper training, skill या फैसिलिटी ना दी जाए तो वो सक्सेस कभी हासिल नहीं कर पाएगा। आप सर्च करो कितने सारे बच्चे हैं जो एक टाइम पे मतलब they were known as whiz kids, they were you know उन्होंने अपनी क्या बोलते हैं बारह साल की उम्र में हाई स्कूल कंप्लीट कर लिया, सोलह साल की उम्र में कॉलेज कंप्लीट कर लिया, इक्कीस साल की उम्र में पीएचडी ले ली। Search about them, ask them where they are right now, and you will you will always find very smart people with a lot of you know कई सारे हैं, बहुत स्मार्ट लोग हैं, पर उन वो पैदा ऐसे सिचुएशन में हुए, ऐसे परिवारों में हुए, ऐसी जगह में हुए कि जहाँ उन्हें यू नो जैसे for example if they were born to a slave in America, so then वो कितने भी स्मार्ट हो, उनको काम तो स्लेव का ही करना पड़ा क्योंकि you know they were controlled. कितने सारे जूइश लोग थे जो हो सकता है आइंस्टीन से भी ज़्यादा स्मार्ट होते, लेकिन हॉलोकॉस्ट में मार दिए गए। So now let's talk about what what are the things we should talk about जब जब हम ह्यूमन कैपिटल की बात करते हैं। तो सबसे पहले what is that one factor, कौन सा है वो एक factor that makes a great difference between evolution of mankind. ठीक है, हमने देखा है कि जानवरों में और हम में ज़्यादा फर्क नहीं है। We are all animals at the end of the day. We are we have the same organs as a cow और monkey, right? Liver liver, heart heart, limbs limbs, brain brain, सब सेम है ना। तो ऐसा क्या है जो उन्हें जानवर बनाता है और हमें इंसान बनाता है? What is that one factor? Well, it's the ability to transfer knowledge. हम इंसानों में गाय को भी इमोशंस आते हैं, बंदरों को भी इमोशंस आते हैं, बिल्ली कुत्तों को भी इमोशंस आते हैं, लेकिन वो अपने बच्चों को अपने एक्सपीरियंस नहीं सिखा पाते हैं। वो अपने बच्चों को वही चीज़ सिखा जा पाते हैं जो उनके नेचर में इनबिल्ड होती है। ठीक है, तो बिल्ली अपने बिल्ली के बच्चे को सिर्फ हंट करना ही सिखाएगी, इवन इफ वो पालतू बिल्ली है, पर क्योंकि उसके डीएनए में कोडेड है कि हंट करना सिखाना है, नर्चर करना सिखाना है, तो वो वही सिखाएगी। बट ह्यूमंस में क्या होता है, ह्यूमंस में हमारा नॉलेज जो है वो कोएगुलेट होता जाता है ओवर अ पीरियड, कि भाई पुश्तैनी नॉलेज है ना, जो हमारे दादा के दादा के दादा ने उनको सिखाया, फिर उन उन्होंने उनका खुद का एक्सपीरियंस उसमें जोड़ा, फिर अपने अगले बच्चे को सिखाया, फिर अगले बच्चे ने अपना खुद का एक्सपीरियंस उसमें ऐड किया, फिर अपने बच्चे को सिखाया। ऐसे करके आज हमारे पास जो नॉलेज है वो आज से दस पीढ़ी पहले वाले इंसान से कहीं ज़्यादा गुना है, right? So we are able to transfer not only just our knowledge but also our experiences. We have the capacity to do that. How? Conversation. हम बात करते हैं क्योंकि हम सोशल एनिमल हैं, हम उसके बारे में गीत लिखते हैं, फोकलोर लिखते हैं, कल्चर लिखते हैं, हम लेक्चरिज्म देते हैं। लेक्चरिज्म मतलब क्या, जो बोलते हैं नहीं सत्संग, आ, उस एक तरीके से आपने देखा होगा कि ये सत्संग की बात तो काफ़ी टाइमों से चलती आ रही है कि गुरु जो थे वो घूम घूम के सब जगह है ना वचन अपने कहते हुए निकल जाते थे और लोग जाते थे उनके पास सुनने के लिए। तो This has been a part of in human culture कि हम uh, अपनी हिस्ट्री को, अपने से सी, अपने सीखे गए जो वैल्यूज़ है उनको एक दूसरे में जनरेशनली ट्रांसफ़र करते हैं, राइट? तभी तो हमें महाभारत के बारे में पता है कि उसमें उस टाइम पे क्या हुआ था, कैसे हुआ था। We still have so many old books that tell us of things that have happened. अब वो मिथिकल है या रियल है, that's a different debate, but we are able to know. हमें कई सारी वैल्यूज़ भी सिखाई जाती है, राइट, कि भाई प्राइड नहीं होनी चाहिए। हमने कर्ण की कहानी सुनी है, we should not be proud, right? हमने रावण की कहानी सुनी है कि we should not misuse अपना क्या बोलते हैं, we should not attack someone और मिसयूज समबडीज उनकी खुद की ability. Ravan was a very educated person but he did a mistake, right? उनको अहंकार आया। सो सिमिलरली हमने अपनी हिस्टोरिकल, uh, चाहे वो रिलीजन हो, कल्चर हो या जनरली ऑल्सो, हमने कई पीढ़ियों का नॉलेज इकट्ठा करके रखा है, and that what makes us an evolve evolutionized community, कि हम अच्छे, हम इस तरीके से इन्वॉल्व हो गए हैं, इवॉल्व हो गए हैं कि हम, you are able to sit at your own house and look into a glass screen and read and understand what I'm saying. That's something that has only happened because of this evolution, right? So now, the labor skill of an educated person is more than that of uneducated, uneducated, sorry, it's more than that of an uneducated person. The labor skill, मतलब labor skill क्या होता है? काम करने की जो skill है वो एक educated person में ज़्यादा होती है as compared to an uneducated person. Hence the former is able to generate more income. इसीलिए जो एजुकेटेड है वो ज़्यादा पैसे कमा पा रहा है, राइट? ये भी हम समझते हैं टू थिंक अबाउट इट, क्योंकि जितना ज़्यादा हमने देखा शुरू में कि हमको चार पांच चीज़ें चाहिए एक बिजनेस खोलने के लिए, तो सिर्फ मेंटल ज़रूरी नहीं है, मेंटल एबिलिटी ज़रूरी नहीं है, एजुकेशन भी ज़रूरी है। तो जो एजुकेशन क्या है, it's it's education is development of skill, right? तो वो भी ज़रूरी है। So let's talk about the role of education in society. Education is sought as a higher earning capacity on people. Basically क्या बोल रहे हैं वो, सिंपल सिंपल एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड वो कह रहे हैं कि जितनी ज़्यादा आपकी एजुकेशन होगी उतना ज़्यादा आप कमा पाओगे। It gives one a better social standing and pride, ठीक है। यूजुअली हम जिस सोसाइटी में एग्जिस्ट करते हैं अभी, वहाँ पढ़े लिखे लोगों को, एजुकेटेड लोगों को ज़्यादा you know better माना माना जाता है, अपर माना जाता है। तो आपको बेटर सोशल स्टैंडिंग मिलती है, आपको प्राइड होता है। Enables one to make better choices. अब देखो, कोई अगर कोई आपको कॉल आता है कल को कि भाई आपका जो अकाउंट है वो फ्रीज़ हो गया है, आप अपना मुझे आईडी पासवर्ड बताइए और ओटीपी दीजिए तो आपका अकाउंट हम अनफ्रीज़ कर देंगे। तो अगर यहीं पे कोई ऐसा इंसान हो जो थोड़ा सा कम पढ़ा लिखा हो तो वो क्या बोलेगा, अरे रे रे मेरी अकाउंट फ्रीज हो जाएगा, मैं आपको देता हूँ डायरी में से पढ़ के O T P O T P pin win account number सब दे रहा हूँ। वहीं कोई एजुकेटेड पर्सन होगा तो वो क्या करेगा, बोलेगा नहीं कोई बात नहीं, फ्रीज होने दो, मैं जाके अपने बैंक में देख लूँगा, because you understand it's a scam, right? तो what happens is when you are more educated then you have more knowledge to make better choices, अच्छे डिसीजन लेने के लिए कि भाई हाँ, ये चाहे मैं ये दुकान खोलूँ, यहाँ खोलूँ, क्या यहाँ ज़्यादा प्रॉफिटेबल रहेगी या वहाँ ज़्यादा प्रॉफिटेबल रहेगी, ये एबिलिटी, ये चॉइस लेने की क्षमता आपको एजुकेशन से ही आती है। It provides knowledge to understand changes taking place in society. समय के साथ में सोसाइटी चेंज होती है, सारी society, not just our society, everything changes, religion changes, people change, environment changes. एक एजुकेटेड इंसान जो है वो खुद को चेंज होती हुई सोसाइटी के साथ बदलने का की क्षमता रखता है कि अगर समय बदल रहा है तो हम भी उसके साथ बदलें। वहीं आप देखोगे कुछ लोग हैं जो समय बदलता जा रहा है लेकिन आज भी पुरानी सौ साल पुरानी चीज़ों को, रिलीजन को और, यू नो पेट्रियार्की को लेकर बैठे हैं, and they you know there are people living in past like that. So educated people seem to move much forward easier with changing society. It refers to, तो what is human capital? It refers to stock of skill. तो ह्यूमन कैपिटल क्या होता है? जब एक इंसान के पास एक स्टॉक हो स्किल का और एक्सपर्टीज हो पूरे नेशन की उस at the point of time. जैसे हमने जीडीपी नहीं पढ़ा था कि एक गिवन पीरियड ऑफ टाइम में जितना प्रोडक्शन हो रहा है गुड्स और सर्विसेज का, उसे हम जीडीपी बोलते हैं। वैसे ही ह्यूमन कैपिटल एक कंट्री की क्या है कि उस वक्त एक गिवन टाइम में उस नेशन के पास कितने स्किल्ड स्टॉक है। अब वो स्टॉक हो सकता है बोथ लेवल में और नंबर में कि भाई आपके पास कितने एजुकेटेड वर्किंग क्लास लोग हैं, कितने एज है, like because the the older you get your capacity reduces, right. अब एक वो जो इंसान एक पच्चीस साल का आदमी कर सकता है उस वो ही चीज़ एक पचहत्तर साल का आदमी नहीं कर सकता, राइट। तो एक तरीके से जितनी हेल्दी, एजुकेटेड और हाईली एजुकेटेड, मतलब एक होता है नॉर्मल एजुकेटेड ट्वेल्थ पास और एक होता है कि यू नो एरोनॉटिकल इंजीनियर हो गया, पायलट हो गया या फिर आईएएस ऑफिसर हो गया, these are highly educated people, right. तो कितने लोग हैं, कितने एजुकेटेड हैं और कितने हेल्दी हैं, ठीक है, वो आपका स्टॉक ऑफ स्किल हो जाता है। तो एक नेशन के पास कितना स्टॉक ऑफ स्किल है एक गिवन टाइम में, उसे हम ह्यूमन कैपिटल बोलते हैं। It is the sum total of skill and expertise. जैसे कि जीडीपी होता है sum total of all the goods and services produced, वैसे ही capital, human capital is sum total of all the skill and expertise. Human capital is formation includes adding of the stock of the same. तो जितना ज़्यादा आपके पास एक्सपर्टीज uh, होगी, जैसे फॉर एग्जांपल हर कंट्री जो है आप देखोगे अपनी अपनी किसी न किसी पर्टिकुलर चीज़ को लेकर फेमस है, कि इटली जो है वो पास्ता चीज़ वाइन को लेकर फेमस है, फ्रेंच जो है सोसाइटी है, so even though you might not think of it but French French society और government is one of the largest exporter of weapons.
India अगर आप देख लो तो largest provider of engineers, right. वहीं आप जैसे चले जाओ किसी मिडल ईस्ट कंट्रीज़ में, so they have oil, they they don't have human capital that much, but they have a lot of money, right. So basically आपके पास जो भी अवेलेबल स्टॉक है, मतलब आपके पास जो भी लोग हैं और उनके पास जितनी लेवल ऑफ एजुकेशन, हेल्थ वगैरह है, उन सबको आप जब एक साथ काउंट करते हो तो उसे और उसको बढ़ाने की कोशिश करते हो तो उसे human capital formation कहा जाता है, ठीक है। कि आप with the amount of money a government is spending on making sure people are educated, that is investment in human capital, ठीक है। So now what are the sources of human capital formation? Human capital formation होता कैसे है? सबसे पहले एक्सपेंडिचर ऑन हेल्थ, ठीक है। मैंने क्या बताया था कि शुरू में हमने बात करी थी कि आपके पास हो सकता है काम, एक नया जॉब करने के लिए या एक नया बिजनेस खोलने के लिए दिमाग हो, एजुकेशन हो, पर अगर आपके पास, अगर आपके पास बॉडीली ऑटोनॉमी नहीं है, ठीक है, अगर आप खुद से, अगर आप हेल्दी नहीं हैं, अगर आप बार बार बीमार हो रहे हैं, आपको कोई ऐसी बीमारी है जो आपको कमज़ोर करती जा रही है, या फिर जनरली you know आपका बचपन में ध्यान नहीं रखा गया, आपको बचपन में न्यूट्रिशन नहीं दिया, तो आपको you know हो सकता है पोलियो हो गया, आपने वैक्सीन नहीं लगवाई, राइट। तो अगर आपकी पॉपुलेशन भले कितनी भी एजुकेटेड हो, पर अगर वो हेल्दी नहीं है तो वो ज़्यादा काम नहीं कर पाएगी। वो आपकी, वो अपने नॉलेज को, अपने, अपने विल और अपनी क्यूरियोसिटी को इतने अच्छे से यूज़ नहीं कर पाएंगे अगर उनका शरीर उनका साथ नहीं दे रहा है। तो सबसे पहले जो एक्सपेंडिचर गवर्नमेंट करती है स्वास्थ्य पे, हेल्थ पे, जो वो आ, क्या बोलते हैं, and not just making hospital. Hospital में तो आप तब जाते हो जब आप बीमार हो जाते हो, लेकिन हॉस्पिटल में ना जाना पड़े उसके लिए जो गवर्नमेंट करती है ना, जैसे कि फ्री वैक्सीन देना, पार्क खोलना, राइट, मेकिंग श्योर कि जो सामान बिक रहा है सोसाइटी में वो प्योर हो ताकि लोग बीमार ना हो, फिर इंफॉर्मेशन फैलाना कि भाई आपके बच्चे को, अगर आपके यहाँ बच्चा हो रहा है तो उसके साथ ये नहीं करना चाहिए, ये नहीं करना चाहिए, उसको इतने समय तक, जैसे आपने एड्स देखी होंगी ना अबाउट ब्रेस्ट मिल्क कि there were ads by government that your children should be fed breast milk for some longer period of time, and because it's very helpful for child's immunity. तो ऐसे करके, और basically it's not just hospitals but everything before that, कि एक इंसान स्वस्थ हो पैदा होने के बाद, पैदा होते समय, like when a woman is pregnant, तब उसको किस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए, और पैदा होने के बाद अपनी पूरी ज़िंदगी अपने आप को हेल्दी बनाए रखने के लिए क्या क्या करना चाहिए, उस पर जब भी गवर्नमेंट फोकस करती है वो सबको हम एक्सपेंडिचर ऑन हेल्थ बोलते हैं। एक्सपेंडिचर ऑन एजुकेशन, ठीक है, पढ़ाने के लिए तो फ्री के फ्री स्कूल खोलना, गवर्नमेंट स्कूल खोलना, and not only just free के स्कूल या गवर्नमेंट स्कूल खोलना, it's also about providing the space. देखो लोगों के पास थोड़ी बहुत अर्निंग तो होती है, राइट। तो अगर मान लो आप एक middle class, lower middle class family से आते हैं and your father is say shopkeeper and he is earning enough to to feed your family and and have some savings, ठीक है, वो इतना कमाता है। लेकिन अगर पूरे देश में कोई कॉलेज ही ना हो तो वो जाएगा कहाँ? लाइक अब हो सकता है कि वो उसके पास इतने पैसे हो कि अगर कॉलेज पास वाले शहर में होता तो वो चला जाता, पर अब उसके पास इतने पैसे नहीं है ना कि वो लंदन जाए पढ़ने के लिए, क्योंकि लोअर मिडिल क्लास है, थोड़ा सा ही पैसा है। तो expenditure on education is not just providing free education but also making colleges and you know departments available in all around the world, कि लोगों को ज़्यादा दूर ना जाना पड़े पढ़ाई करने के लिए, कि वो अपने घर के पास में ही अफोर्डेबल तरीके से यू नो uh, कोई भी एजुकेशन ले पाए। ऑन जॉब ट्रेनिंग, जब भी आप कोई जॉब लेते हैं तो आपको आपका एम्प्लॉयर ट्रेन करता है। वो क्यों करता है? क्योंकि ताकि आप उसमें एम्प्लॉयर का क्या फ़ायदा है कि उसे एक ट्रेंड बंदा मिलेगा, और जनरली क्या फ़ायदा है कि आप नई स्किल्स, तो जॉब का कई बार ना लोगों को ये होता है कि भाई बस पढ़ाई करनी है नौकरी लग जाए, पढ़ाई करनी है नौकरी लग जाए। नौकरी लगने के बाद भी पढ़ाई करनी पड़ती है, and that's something you need to constantly be learning, because अब तो हमारा हमारी दुनिया बहुत जल्दी जल्दी बदलने लग गई है, तो it's very important that you are on top of it. So on job trainings are very important. Migration, कि भाई अगर आपको इन्वायरमेंट चेंज होता रह रहा है, राइट, कहीं पे अब हर जगह इस पॉसिबल नहीं कि हर चीज़ हो पाए, कहीं पे सूखा है, कहीं पे यू नो डेजर्ट है, कहीं पे बाढ़ आ रही है, कहीं पे गर्मी बहुत ज़्यादा है, कहीं पे ठंड बहुत ज़्यादा है, तो माइग्रेशन होता है लोगों का। इसलिए भी होता है क्योंकि इन्वायरमेंट अच्छा नहीं, इसलिए भी होता है क्योंकि कई बार ना कई जगहें गढ़ बन जाती है उस चीज़ का। जैसे मैं मध्य प्रदेश से हूँ, इंदौर से, तो इंदौर में आप देखोगे कि पूरे मध्य प्रदेश का एजुकेशन हैबिटेट बन चुका है वो जगह, वहाँ से पूरे मध्य प्रदेश से लोग आते हैं इंदौर में पढ़ने के लिए। So then it's sort of like education migration. और वही एजुकेशन माइग्रेशन आप देखो दिल्ली में भी होता है डीयू के कारण, ऑल ओवर द कंट्री से लोग आते हैं, है ना। तो माइग्रेशन जॉब के लिए भी होता है, एजुकेशन के लिए भी होता है। एक्सपेंडिचर ऑन इंफॉर्मेशन, लोग अब हर चीज़ आपको सिखाई नहीं जाती, कुछ चीज़ें आपकी खुद की क्यूरोसिटी पे भी बेस्ड होती है कि मुझे सीखना है, तो उसके लिए लेकिन इन्फॉर्मेशन तो चाहिए ना। पहले इन्फॉर्मेशन कैसे मिलती थी? या तो आपको आपके माँ बाप सिखाएंगे, या आपकी सोसाइटी सिखाएगी, या तो आप लाइब्रेरी में जाके खुद पढ़ लो तो ठीक है। बट देन अब इंटरनेट का ज़माना है, तो कॉन्स्टेंटली सही इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड हो सके जिससे आप अपनी नॉलेज को बढ़ा सके, वो भी ज़रूरी है in with respect to human capital. Study programs की लोग जो है क्या पढ़ना चाहिए, मतलब कि देखो हो सकता है कि आपको खेलना बहुत पसंद है, ठीक है, लेकिन you don't want to become, you know what do you want to become. हो सकता है कि हम आपको पुश कर रहे हैं इंजीनियर बनने के लिए, but you could have been a very good say biologist, और we are pushing you to become a doctor, but you could have been a very good you know C A. तो वो कैसे पता चलेगा? Through study program. Study programs क्या होते हैं? They help you decide sort of a career कि यू नो uh, आपका किस एरिया में इंटरेस्ट है। तो एक तरीके से वो भी ज़रूरी है क्योंकि हर कोई हर किसी चीज़ में अच्छा नहीं होता है। स्किल डेवलपमेंट, ठीक है, अगर आप हो सकता है कि आप बहुत uh, आप बहुत तेज़ हो और जल्दी आपकी मेंटल कैपेसिटी बहुत हो, आप हेल्दी हो, लेकिन उसके बावजूद भी कुछ चीज़ें समय के साथ सीखना पड़ती है, ऐसे अपने आप नहीं आती है ना। कंप्यूटर चलाना can not be learned by themselves, right? It need some things need to be taught. तो कुछ स्किल्स होती है जैसे इंटरपर्सनल स्किल हो गई, कैसे बात करना है, क्योंकि हम घर में जैसे बात करते हैं वैसे हम बाहर आके बात नहीं कर सकते, राइट? तो ये सब चीज़ें, ड्रेस सब कैसे करना है, बात कैसे करनी है, और समझना अपने आसपास की आ, दुनिया में क्या कर, किस प्रकार के लोग होते हैं, उनसे कैसे डील किया जाता है, ये सब समझना। तो स्किल जो होती है वो हर एक काम करने में अलग सेट ऑफ स्किल्स की रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। तो वो स्किल्स, कुछ स्किल्स तो हमें हमें सोसाइटी से सीख जाते हैं, पर कुछ कुछ स्किल्स हमें सीखनी पड़ती है, वो मेहनत करनी पड़ती है। तो एक skill development program is also very important. Now what is the expenditure on education? तो खर्चा क्या होता है जो शिक्षा के ऊपर किया जाता है? In the most effective way to enhance and enlarge productive workforce in a country. जब भी एक कंट्री पढ़ाई पे, शिक्षा पे खर्चा करती है तो वो उसका सबसे इफेक्टिव तरीका होता है अपनी स्किल को, अपनी जनता को, वर्कफोर्स को मोर प्रोडक्टिव और स्किल्ड बनाना, ठीक है। सबसे बेस्ट, सबसे easy way you can do it is by educating. Nations and individual invest in education with an objective to increase their future income. क्यों करते हैं इन्वेस्ट? लोग और सरकार दोनों ही बच्चों की एजुकेशन में क्यों इन्वेस्ट करती है? क्योंकि उनको पता है इससे फ्यूचर इनकम बढ़ेगी। Generating technical skills and creating man power, right. जैसे अब जितना uh, हर साल हर uh, समय जब भी हम आगे बढ़ते जा रहे हैं, हमें नई प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन चाहिए, right. We need, we have bigger and bigger problems. तो उन बिगर एंड बिगर प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए you need more smart people who are able to think beyond what exist. तो फॉर उसके लिए you need to have stronger और better technical skills and man power. Improving labour productivity, क्योंकि हमने देखा है कि जब हम प्रोडक्शन की बात कर रहे थे तो हमने क्या देखा था कि भाई लैंड को कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं, कैपिटल इंटेंसिव हमने बना दिया था फार्मिंग को, तो क्योंकि हम और पैसा देंगे तो फार्मिंग और ज़्यादा होगी, एच वाई सीज यूज़ करेंगे तो और ज़्यादा हमको प्रोडक्शन मिलेगा। वैसे ही लेबर प्रोडक्टिविटी भी होती है। एक इंसान हो सकता है कि से से एक साल में हज़ार यूनिट प्रोड्यूस कर पा रहा है किसी चीज़ की, पर अगर उसको हम अच्छे से ट्रेनिंग दें, हो सकता है वो बारह सौ चीज़ें प्रोड्यूस कर पाए, right. Because skill training can make that happen ना, लेबर की प्रोडक्टिविटी बढ़ाई जा सकती है। इंटेंडिंग टू, जैसे फॉर एग्जांपल इसका एक बहुत अच्छा होता है कि आ, मान लो फार्मर है जो जिसने कुछ लोगों को अपने फार्म पे काम करने के लिए रखा हुआ है, अगर वो हाथ से काम कर रहे हैं तो उन्हें एक फिक्स अमाउंट ऑफ टाइम लगेगा, राइट, करने में। पर वहीं अगर जो फार्मर है, जो लैंड ओनर है, वो फार्मर्स को टूल्स दे दे तो क्या होगा, पहले दस लोग दो घंटे, दस लोग दस दिन लगा रहे थे ये काम करने में, तो अब वो दस लोग दो दिन लगा रहे हैं, eight days are there for other things, right. तो इस तरीके से दिस इज कॉल्ड लेबर, मतलब सेम लेबर में ज़्यादा आउटपुट हो सके उसको हम लेबर प्रोडक्टिविटी बोलते हैं। Intending to bring down the birth rate, ठीक है। देखो जितना एजुकेटेड रहेंगे उतना ज़्यादा साइंस की आप हेल्प ले पाएंगे, उतने ज़्यादा आपसे गलतियाँ कम होगी, तो बर्थ रेट बढ़ेगा, डेथ रेट कम होगा। और डिक्लाइन इन पॉपुलेशन, और मतलब इन द सेंस कि depending on what you want to do, जैसे country like India might want to decrease the birth rate, but countries like Japan might want to increase it. So जो भी ज़रूरत है आपकी पॉपुलेशन की, डिपेंड, इंडिया के केस में हमेशा से हम पॉपुलेशन कंट्रोल की बात करते हैं, बट अगर आपको पॉपुलेशन ग्रोथ को कंट्रोल करना है किसी भी तरीके से, किसी भी डायरेक्शन में, so you can do it by simply putting more money in education, because educated people understand the need and act accordingly. So now let's talk about expenditure on health, कि हेल्थ के ऊपर एक्सपेंडिचर क्यों किया जाता है। A sick labor without access to medical facilities is compelled to be abstain from work and there is loss of productivity. अगर कोई इंसान, जैसे हमने बोला था शुरू में ही कि अगर आप हेल्दी नहीं है फिजिकली, आप बार बार बीमार हो रहे हैं, तो आप उतनी अच्छे से वो काम नहीं कर पाएंगे। तो इसके लिए ज़रूरी है कि आप स्वस्थ हो। तो वैसे ही एग्जाम्पल दे रहे हैं कि अगर एक लेबरर है, उसके पास अगर वो बीमार हो जाता है, पर उसके पास अगर जगह नहीं है, हॉस्पिटल नहीं है जाने के लिए, उसको मेडिकल हेल्प नहीं मिलती है, तो क्या होगा, he won't be able to go to work, right, and that will affect his productivity, right. The various forms of health expenditure are preventive medicine. Preventive medicine क्या होती है कि जैसे जैसे हम बोलते हैं वैक्सीन, प्रिवेंटिव मेडिसिन मतलब क्या कि बीमारी होने से पहले प्रिवेंट करने के लिए जो मेडिकल हेल्प की ज़रूरत होती है उसे हम बोलते हैं प्रिवेंटिव मेडिसिन। क्यूरेटिव मीन्स कि जब आपको वो प्रॉब्लम हो गई तो उसको क्योर करने के लिए जो आपको मेडिसिन चाहिए। Social medicine, social medicine as in कि you need clean drinking water, you need in the sense that public knowledge कि भाई गंदा पानी मत पियो, ठीक है, ये चीज़ खाने से अगर आपको प्रॉब्लम हो रही है, या ये अगर बाहर आपको दिख रहा है बहुत धुआं है तो मास्क पहनो, so on. Like social medicine is what helping people understand what is good and bad for them, to uh, stop smoking, not to drink and not to use other products, hazardous product, and you know access to clean water. Basically जो भी चीज़ों से आपकी हेल्थ को इफेक्ट पड़ता है उसको हटाना और उससे दूर रहने के लिए जो हेल्प चाहिए होती है वो सब पे गवर्नमेंट पैसा खर्चा करती है। Then what is on job training?
The return of such expenditure in the form of enhanced labour productivity is more than its cost. जब भी कोई कंपनी अपने वर्कर्स को कोई नई ट्रेनिंग देती है तो उससे क्या होता है, नॉट ओनली उनकी, अ, मतलब उनको, उनको जो रिटर्न मिलता है उससे, वो उनकी कॉस्ट जो उन्होंने खर्चा किया है ट्रेनिंग पे उससे हमेशा ज़्यादा ही रहता है। कि भले आपके पास एक इंसान हो जो एक्स काम, एक्स और वाई काम कर सकता था, आपने उसको ट्रेनिंग दी, अब वो एक्स वाई जेड काम कर सकता है। तो that way his ability to do the work, इधर his ability to do more work और do the work more efficiently. तो on job, on job training जो होती है वो है ना एक लेबर की प्रोडक्टिविटी बढ़ा देती है, ठीक है। और उससे क्या होता है, इंटरनल ग्रोथ जो उसे बोलते हैं ना, प्रमोशन हुआ, तो कई बार, अ, मतलब most of the times these things, uh, happen because of on job training. कोई भी इंसान, अ, एड-, जब भी जॉब लेता है एज अ फ्रेशर, वो हमेशा एक बेस लेवल पे जॉब लेता है, राइट। और फिर जैसे जैसे उसको और ट्रेनिंग मिलती जाती है, उसकी प्रोडक्टिविटी बढ़ती जाती है, उसकी क्यूरियोसिटी बढ़ती जाती है, उसकी यू नो पैशन बढ़ता जाता है, and the person is able to do much more than he was capable of before. तो एक तरीके से ऑन जॉब जो ट्रेनिंग होती है उसके ऊपर जो खर्चा होता है ना, वो उससे आउटपुट से हमेशा, अ, कम होता है। Film spend, uh, firm spend huge amount on, uh, amount on giving on job training to their workers. It may be different forms of worker may train firm itself और under the supervision of a skilled worker. या तो वो बाहर से लोगों को बुलाते हैं कि आओ और हमारे यू नो, uh, हमारे जो वर्कर्स हैं उनको आप ये नई चीज़ सिखाओ, या तो फिर क्या होता है कि एक स्किल्ड लेबर है, एक स्किल्ड स्किल्ड वर्कर है और उसके नीचे दस और, अ, वर्कर्स को लगा देते हैं कि भाई आप, आप जो कर रहे हो, अ, इनको भी सिखाओ। सो नाउ यू हैव एक, आपके पास एक बंदा था पहले स्किल्ड, आपने उस बंदे को लगा दिया कि अब ये दस लोगों को सिखाओ, अब आपके पास ग्यारह स्किल्ड बंदे हैं, right. So this is how it works. Migration, people sometime migrate from one place to another in search of better jobs. कई बार लोग अच्छी नौकरी ढूँढने के चक्कर में माइग्रेट करते हैं, हायर सैलरीज पाने के लिए माइग्रेट करते हैं, ओके, और अपनी, अ, नेटिव प्लेस में जहाँ वो पैदा हुए हैं और बड़े बड़े हुए हैं वहाँ उनको उतना, अ, इत-, इतना जो बोलते हैं ना, अ, पैसा और अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिलती है, तो वो कई बार दूसरी जगह जाते हैं। जैसे, अ, आपने देखा होगा ज़्यादातर लोग पढ़ने जाते हैं बाहर, यूरोप और US, Australia, because they, they have more better courses as compare to those in India. It includes the migration of people from rural to urban, ठीक है। तो ज़्यादातर क्या होता है, नौकरी की, की खोज में रूरल से अर्बन ज़्यादा माइग्रेशन होता है। Unemployment is the reason why rural urban migration in India, क्योंकि अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा है हमारे रूरल एरिया में, क्योंकि हमने बात करी थी कि सीजनल वर्क होता है, कभी होता है कभी नहीं होता है, लेकिन भूख तो रोज़ लगती है ना, तो इसलिए कई बार अनएम्प्लॉयमेंट के कारण भी लोग बहुत ज़्यादा माइग्रेट करते हैं, अ, रूरल से अर्बन की तरफ। And technically qualified people migrate from one country to another in order to get higher salaries. Usually आपने देखा होगा डॉक्टर्स बहुत ज़्यादा माइग्रेट करते हैं बिकॉज the salary of the money they can earn in India as compared to the money they can uh, earn outside India is tremendous. So that's why people move. उनको पता है यहाँ उन्हें कम पैसे मिल रहे, बाहर जाएंगे ज़्यादा पैसे मिलेंगे, तो they'll move towards it, right? Then expenditure on information. तो people uh, spend on it to acquire information relating to labor market. भाई आपको नौकरी चाहिए, आप एजुकेटेड हो, आपको नौकरी चाहिए, लेकिन नौकरी कहाँ है ये पता करने के लिए क्या करोगे, राइट? तो उसके लिए हमें इन्फॉर्मेशन चाहिए कि भाई किस कौन सी, मान लो आप एक अभी ट्वेल्थ के बच्चे हो, ठीक है, और आपको पता है कि मुझे अग, अगले तीन साल, साल में पढ़ाई करके ऐसी फील्ड में जाना है जहाँ you know अच्छी सैलरी हो सके, क्योंकि I want to earn more, right? तो आप क्या करोगे, आप you will be able to see ना कि अच्छा अभी मार्केट के सिचुएशन ऐसे लग रहे हैं और आने वाले टाइम में इस फील्ड में ज़्यादा की ज़रूरत होगी। जैसे फॉर एग्जांपल आज के टाइम में बोलते हैं कि मेंटल uh, हेल्थ वाली फील्ड में बहुत uh, कमी है लोगों की, एक, एक, uh, तो if you are graduating from there you have a higher scope of getting better job opportunities, right? तो ऐसे ही बेसिकली टू अंडरस्टैंड मार्केट कि मार्केट की डिमांड क्या है और उस पर खर्चा करना, उसकी इंफॉर्मेशन देने के लिए जो खर्चा करते हैं उसे हम इंफॉर्मेशन एक्सपेंडिचर ऑन इंफॉर्मेशन बोलते हैं, ताकि लोगों को पता चल सके कि किसकी रिक्वायरमेंट है और हमें कहाँ कहाँ रिक्वायरमेंट है, किस चीज़ की रिक्वायरमेंट है और क्या हमारे पास वो है, और अगर नहीं है तो उसको हम कैसे सीख सकते हैं। Expenditure incurred for acquiring information, reading labor market and other markets like education and health has also become important source of human capital. So जितना ज़्यादा informed रहेगी कि कैप ह्यूमंस, जितना ज़्यादा हम लोग इन्फॉर्म्ड रहेंगे उतना ज़्यादा हम फुलफिल कर पाएंगे जो रिक्वायरमेंट है मार्केट की, राइट? हो सकता है कि आप बहुत स्मार्ट हो और आप बैठे हो, लेकिन you are sitting somewhere in से राजस्थान के किसी गांव में, and if you don't come to know about कि अच्छा ये ये चीज़ में तो मैं बहुत इंटरेस्टेड हूँ और इसकी बहुत डिमांड है और मैं अगर दिल्ली जाके पढ़ लूँ तो मैं वो बन सकता हूँ, और ये इन्फॉर्मेशन कहाँ से आएगी? तो इस इन्फॉर्मेशन को लाने के लिए कि भाई किस फील्ड में ज़रूरत है, किस मार्केट में ज़रूरत है, उसके लिए कहाँ से एजुकेशन बेस्ट रहेगा, ये सब इन्फॉर्मेशन पे भी बहुत ज़्यादा खर्चा करने की ज़रूरत होती है ताकि लोगों को पता तो चले। क्योंकि हमने सबसे पहले यही पढ़ा था कि भाई लोगों के अंदर मेंटल कैपेसिटी हो सकती है, बहुत ज़्यादा हो सकती है, पर उनकी कैपेसिटी को प्रोडक्शन करने के लिए ज़रूरी है एजुकेशन स्किल का, और वो स्किल और एजुकेशन तभी आएगी जब उनको पता चलेगा कि ऐसा किया जा सकता है। Now let's talk about physical capital and human capital. तो फिजिकल कैपिटल क्या होती है? टेंजिबल। टेंजिबल मतलब क्या? Generally if you want to understand tangible is whether you can touch it or not. So a tangible object is like, for example, this pen, okay, but an intangible object is my disappointment, my happiness, that's something you can't touch. So in a way that emotions tend to become intangible. तो physical capital जो होती है वो tangible होती है and can be easily sold in market, ठीक है, like other commodities. जैसे दूसरी चीज़ें बिकती है, जैसे चाय पत्ती बिकती है, वैसे फिजिकल कैपिटल भी बिक सकती है कि आपको आ, कुछ काम करना है तो आप लेबर, जैसे हमने देखा था कि जब भी वर्ल्ड कप, कौन सा वर्ल्ड कप होने वाला था, कुवैत में या कतर में, तो उसके लिए बहुत सारे इंडियन साउथ एशियन कंट्रीज से लेबर्स गए थे वहाँ पे काम करने के लिए। सो लाइक कहीं पे भी अगर लेबर की डिमांड ज़्यादा है तो पॉपुलेटेड एरिया से वो लेबर वहाँ भेजी जा सकती है, just like any item. But intangible जो ह्यूमन कैपिटल होती है ना, वो इनटेंजिबल होती है। It has to be build by the owner, जिसकी है उसको खुद बिल्ड करनी पड़ती है। अगर आपको काम करने के लिए लेबर चाहिए तो आप उसको कहीं से भी ला सकते हो, लेकिन आपको अगर कुछ काम करना है उसके लिए ह्यूमन कैपिटल चाहिए तो then you need to build it, आपको खुद ही बनाना पड़ेगा उसको। It can not be sold in the market. इसीलिए कई बार आपने देखा होगा कि जब हम बोलते हैं ना कि एजुकेशन जैसे स्कूल्स वगैरह खुल जाते हैं तो वो वी से कि यार ना इन्होंने ना शिक्षा का ना धंधा बना रखा है। क्यों हम चिढ़ते हैं इस बात से? When when we see institutes जो बहुत पैसे चार्ज कर रहे हैं लेकिन उनकी क्वालिटी ऑफ एजुकेशन अच्छी नहीं है, वो कुछ ऐसी चीज़ें पढ़ा रहे हैं जो काम की नहीं, तो इतना हमें चिढ़ क्यों उससे मचती है? बिकॉज इनटेंजिबल होती है ह्यूमन कैपिटल और उसको बेचा नहीं जा सकता, उसको खुद ही बनाना पड़ता है। So this is the key difference between physical capital and human capital. It is separable from its owner. ठीक है, सेपरेबल फ्रॉम इट्स ओनर मतलब क्या कि एक इंसान है, देखो every work that we do is some form of labour. Me coming here and teaching is also form of a labor. A person coming and sitting in a chair typing and looking at the screen for a few hours and making some changes and going home, that's also a labor. At the same time अगर कोई जा रहा है फील्ड पे और जोत रहा है, that is also labor, right? हम जो काम करते हैं उसे हम लेबर बोलते हैं एंड इट्स सेपरेबल. ज़रूरी नहीं है कि मेरी लेबर मुझे डिफाइन करे, ठीक है, मैं अपनी लेबर, अपनी मेहनत जो है कितनी भी कर सकता हूँ ना, मतलब I am capable of doing as much as I want to, so it can be separated from us in the sense कि it's something that we do. Whereas जो ह्यूमन कैपिटल होती है ना, इट्स इनसेपरेबल, मतलब आपकी मेंटल कैपेसिटी, आपकी फिजिकल कैपेसिटी आपसे अलग की जा सकती है कि भाई आप uh, जो है मैं यहाँ पे इतने पैसे में यहाँ काम करूँगा, उसके बाद मेरा कोई मतलब नहीं है, ठीक है। आई, आप, आप अगर नहीं कर रहे हो, आप बोलो कि मैं काम नहीं करूँगा तो वो किसी और को ले आएगा काम करने के लिए, right. So it's separable. Whereas लेकिन अगर लोगों के पास मेंटल कैपेसिटी होती है, नॉलेज होता है, एक्सपर्टीज होती है, तो वो इन, वो इनसेपरेबल नहीं है। अगर कोई इंसान किसी प्रोजेक्ट पे काम कर रहा है तो आप ये नहीं कर सकते कि उसको हटा के किसी और को ले आओ। कुछ जगह पे पॉसिबल है, बट कुछ ऐसी जगह जिसमें दिमाग का बहुत काम होता है, यू नो स्पेशल स्किल चाहिए रहती है, तो उन केसेस में आप उनको रिप्लेस नहीं कर सकते। सो दो दो सो बेसिकली जो ह्यूमन कैपिटल होती है ना, वो एक इंसान से जुड़ी हुई है, इट्स नॉट सेपरेबल, आप अलग नहीं कर सकते। उसके अलावा फिजिकल कैपिटल जो होती है ना, इट्स मोबाइल, मतलब क्या वो एक जगह से दूसरी जगह जा सकती है, लाइक आर्टिफिशियल ट्रेड रिस्ट्रिक्शन, ठीक है, except some artificial trade restriction, मतलब कुछ चीज़ों को छोड़ के ज़्यादातर फिजिकल कैपिटल जो है वो मूव की जा सकती है because people are allowed to go, but not, it is not perfectly mobile between countries as the movement is restricted by nationality and culture. हम अपनी जो इंटेलिजेंस है वो हमें सिर्फ स्कूल से या नेचुरली नहीं मिलता है, बट हमें सोसाइटी से भी मिलता है। तो हमारा जो, जैसे अब एक बिजनेसमैन है, वो अगर इंडिया में से दिल्ली में एक दुकान खोल रहा है और वो दिल्ली में दुकान बहुत अच्छी चला रहा है, इसका ये मतलब नहीं है कि वो किसी और देश में जाके भी अच्छे से चला सके, because his knowledge of running a shop is coming from him being born and brought up there. But उसका वो जो उसकी कैपेबिलिटी है वो उसकी नेशनल और कल्चरल आइडेंटिटी से जुड़ी हुई है, तो इसलिए it's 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 not possible for them to take that to outside India. But वहीं physical labour can be taken out, it can be build even through imports. ठीक है, फिजिकल कैपिटल जो होती है ना उसको इम्पोर्ट्स के थ्रू भी बिल्ड किया जा सकता है। मतलब कि आप बाहर से लोगों को ला सकते हो, आप बाहर से एजुकेटर्स को ला सकते हो एजुकेट कराने के लिए, आप बाहर से ट्रेनर्स ला सकते हो ट्रेन कराने के लिए। बट, और बट जो ह्यूमन कैपिटल होती है it can only be done by conscious policy formation. मतलब उसमें समय लगता है, आपको बहुत पॉलिसी फॉर्म करनी पड़ेगी, कई सालों तक इम्प्लीमेंट करनी पड़ेगी, तब जाके आपको एक steadily you will see an increase in human capital in your society. एकदम से नहीं हो सकता कि आज आपने चार लोगों को बुलाया बाहर से, उन्होंने आपके हज़ार लोगों को ट्रेन दिया, suddenly you have human capital. ऐसा नहीं होता है। It is slowly come it slowly comes when the government invest in good education, in good medical health, in good training. जब गवर्नमेंट अपनी um, लोगों पर, अपने पॉपुलेशन uh, पर पैसा खर्चा करती है ताकि वो एजुकेटेड हो सके, उन्हें प्रॉपर मील मिले, वो बीमार ना हो, उन्हें मेडिकल हेल्थ मिले, उन्हें प्रॉपर अपॉर्चुनिटीज़ मिले over the period of time, तब जाके ह्यूमन कैपिटल फॉर्म होती है। It creates only private benefits. Physical जो आपकी लेबर होती है ना वो सिर्फ प्राइवेट बेनिफिट्स बना सकती है, लेकिन जो ह्यूमन कैपिटल है it can create both private and social. ठीक है, क्योंकि एक एक अच्छा एजुकेटेड इंसान सिर्फ सिर्फ इसलिए अच्छा नहीं है क्योंकि वो ज़्यादा पैसे कमा सकता है, पर वो इसलिए भी अच्छा है क्योंकि वो सोसाइटी को भी अच्छा रख सकता है, right. A person who is educated and able to understand a lot of things will be able to make better decisions in political sphere. ठीक है, कि भाई वोट किसको देना है, या he will be able to make a better society, कि अगर उन्हें पता है कि कोई नई चीज़ उनको समझ में आ रही है तो वो समय के साथ आसानी से चेंज हो सकते हैं, क्योंकि दे अंडरस्टैंड कि कई बार चेंज होने की ज़रूरत होती है। तो जो ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन होता है ना, उसका असर सिर्फ इस बात पे नहीं होता, आपको सिर्फ इकोनॉमिक बेनिफिट नहीं होते, आपको सोशल बेनिफिट होते हैं। जैसे हमारे और हमारी जीडीपी कितनी ज़्यादा है, वैसे ही कई सारी यूरोपियन कंट्रीज़ की जीडीपी इतनी अच्छी नहीं है, because they are not growing at this speed as we and China are growing, right. But if you go into their society you will see a stark difference. आप जर्मनी में जाओ, people follow rules, bureaucratic rules एकदम बढ़िया। हमारे यहाँ ब्यूरोक्रेसी कितनी ख़राब है, पर जर्मनी में आप जाओ, वहाँ पे ब्यूरोक्रेटिक रूल लोग सब फॉलो करते हैं, एकदम ऑन डॉट फॉलो करते हैं। जो पेपर होना है वो होना है, जो इंश्योरेंस लेना है लेना है। और आप जाओगे जैसे यूरोपियन कंट्रीज़ में एक चीज़ अच्छी होती है कि अगर आप सिंगल मदर हैं, if you are old and you don't have any children, आप डिस्टिट्यूट नहीं बन जाते हो, आप रोड पे नहीं आ जाते हो, सोशल सिक्योरिटी प्रोवाइड की जाती है। तो इवन दो ये कंट्रीज़ का जीडीपी हमसे कम होगा, पर you see they have more human capital, they are able to take care of their societies much better than us. So physical capital can make you rich, but that can not necessarily help you with a better society. तो ह्यूमन कैपिटल का जो इफेक्ट होता है वो बहुत प्राइवेट पे भी तो होता ही है। एजुकेटेड लोग, स्मार्ट लोग ज़्यादा पैसे कमाते हैं, but they also create a better world to be live in. So now how can human capital formation and economic growth के बीच में क्या कनेक्शन uh, है? Higher productivity of physical capital. Human capital formation increases the productivity of physical capital. Specialized engineers and skilled workers can certainly handle machines better than others. वो क्या बोल रहा है कि ऑब्वियस कनेक्शन तो ये है कि अगर लोग ज़्यादा स्किल्ड हैं, उनको ज़्यादा काम आता है, ज़्यादा एजुकेटेड हैं, तो वो ज़्यादा अच्छे से आ, काम कर सकते हैं, राइट। अगर जैसे एक मशीन चलाना है, कार चलाने की बात आती है, एग्जाम्पल लेते हैं, तो एक बंदा है जिसको आपने कार चलाना सिखा दिया, ठीक है, कि ऐसे बैठो, गियर ऐसे चेंज करो, क्लच दबाओ, धीरे से क्लच छोड़ो, एक्सीलेटर दबाओ, ऐसे गाड़ी चलती है, कोई सामने आ जाए क्लच दबाओ, एक्सीलेटर दबाओ, रुक जाती है, first gear, second gear, third gear, fourth gear, fifth gear, reverse, ठीक है, आपने सिखा दिया उसको बढ़िया। अब ऐसा इंसान काफ़ी टाइम तक बढ़िया कार चला सकता है, सीख जाएगा इवेंचुअली, राइट। बट वहीं अगर वो कार बीच में रुक जाती है, अगर वो कार बीच में रुक जाती है तो उसको थोड़ा ना पता चलेगा कि कार में क्या ब्रेकडाउन हुआ, वो कैसे रुक गई, या उसको ये थोड़ा ना पता होगा कि मुझे क्या करना चाहिए ताकि कार जो है अच्छे से चले, लंबे समय उसका माइलेज अच्छा हो, you know how to make sure that car is in good condition, उसका ध्यान कौन रखेगा। So you need obviously a person who knows the in and out of a car, जिसको जो कार कैसे काम करती है उसके बेसिक्स के बारे में पता हो, उसको उसको इंटरनेट एक्सेसिबिलिटी हो ताकि वो जान सके कि अगर कार में ऐसी आवाज़ आ रही है तो इसके किस, या कार को ध्यान रखने के लिए हमें क्या क्या करना चाहिए, उसको अच्छी ट्रेनिंग हो कि अगर रास्ते में कार रुक जाए तो वो इंस्पेक्ट कर सके कि भाई ये प्रॉब्लम हो गई है शायद, और उसको फिक्स कर सके। तो ऑफकोर्स एक नॉर्मल इंसान जिसको आपने कार चलाना सिखा दी वो भी कार चला तो लेगा, पर एक वेल एजुकेटेड पर्सन ना ऑल राउंड ग्रोथ करेगा, वो कार का ध्यान भी रखेगा, उसको रिपेयर भी कर पाएगा, उसको लंबे समय तक अच्छे से चला पाएगा। बस यही वो बोलने की कोशिश कर रहे हैं कि जो प्रोडक्टिविटी होती है ना, वो स्पेशलाइज इंजीनियर जो होते हैं ना, वो मशीनों को ज़्यादा अच्छे से हैंडल कर पाते हैं। Innovative skills, it facilitates the use and growth of innovative skills. Innovation is the lifeline of growth.
जब भी हम कोई काम करने जाते हैं, हम सबको, अब अगर इस कंपनी में दस लोग काम कर रहे हैं तो वो दस लोग दस अलग अलग तरीके से एक टास्क को करेंगे। हो सकता है कि नौ लोग उसमें से जैसा उन्हें सिखाया गया है वैसा वो टास्क कर रहे हैं, पर एक टेंथ इंसान होगा जो क्या करेगा कि maybe he will be like कि how can I do it faster and with less efforts. So he will find some way to do it, like maybe make a app और मेक अ मशीन और मेक अ सिस्टम दैट इन इस तरीके का कुछ सिस्टम या मशीन या ऐप जो उसके उसी काम को अच्छे से कर दे और बेटर तरीके से कर दे। तो उसी को इनोवेशन बोलते हैं ना, नया तरीका। Innovation is to find a new way to doing the same thing और a better way of doing the same thing. तो वो क्या बोल रहे हैं कि अगर जब भी आप ग्रोथ चाहते हो तो जो स्टेडीली काम हो रहा है उससे ग्रोथ नहीं होती है। You need to find new things to be able to you know, और वो नई चीज़ें वो इनोवेट करने के लिए you need to put efforts into creating innovative thinking, कि लोग आ, को जगह दी जाए आ, और इम्पोर्टेंस दिया जाए अगर वो चीज़ों को और अच्छे से और इनोवेटिव तरीके से करना चाहे तो उन्हें वो स्पेस दी जाए। अगर आप एक काम कर रहे हैं एक ऑफिस में और उस ऑफिस में जो आपका मैनेजर है वो एकदम स्ट्रिक्ट है कि ए टू बी बोला है तो ए टू बी होगा, सी की तरफ मत देखो, ठीक है। ऐसे इन्वायरमेंट में क्या होगा, आप बोलोगे okay I just do A to B, I don't want to get into trouble, तो I just do what is said, right. And उसके बजाय समझ लो आपका कोई मैनेजर है who is very open and is like कि देखो this is the output we want, अब इसको तुम कैसे करोगे, योर वे, बी क्रिएटिव, जैसे करना है करो, बट हमें ये आउटपुट चाहिए। तो क्या होगा, लोग अलग अलग तरीका फाइंड करने की कोशिश करेंगे उसको करने का, राइट। तो एक मैनेजर उस एरिया, उस इन्वायरमेंट को क्रिएट कर रहा है जिसमें लोग इनोवेटिव हो पा रहे हैं। तो वैसे ही अगर देश में हम चाहते हैं कि हमारी जो कैपिटल है, ह्यूमन कैपिटल, वो इनोवेटिव हो, उसके लिए हमें उसे वो स्पेस प्रोवाइड करनी पड़ेगी, राइट, कि वो कुछ नई चीज़ करने की, नई स्किल ट्राई करने की उसको वो जगह मिले। और जब तक इनोवेशन नहीं होगा तब तक ग्रोथ नहीं होगी। ओके, ग्रोथ ये क्या कह रहे हैं that innovation is the lifeline of growth for anything to, because unless you find new ways to do something and unless you find better ways to do something, we all will be doing the same thing. क्यों इंडियन टेक्नोलॉजी, जैसे इंजीनियर्स, तो ऐसा नहीं है कि अमेरिका में इंजीनियर्स नहीं है, हाँ, क्यों ऐसा है कि इंडियन इंजीनियर्स आर प्रेफर्ड, क्यों? या हो सकता है कि ऐसा कौन सा देश है जिसके पास अपनी खुद की स्किल्स अवेलेबल नहीं है या अपने खुद के लोग नहीं ऐसे जो पढ़े लिखे हो, but there is a reason why people are migrating, there is a reason why people want educated people from other countries, because they have a more varied life experience, so they are more innovative. ठीक है, उनके पास उनके पास लाइफ के एक्सपीरियंस अलग हैं, तो उनके पास नई तरीके हैं समझने के, पर्सपेक्टिव मिलता है उन्हें और ज़्यादा। तो that's why innovation is very important for growth and it's important to have that skill of innovative skill भी ह्यूमन कैपिटल के लिए बहुत ज़रूरी होती है। अब another connection between economic growth and capital formation is कि higher rate of participation and equality. देखो, <clears throat> one of the reason why many of the South Asian countries and, uh, Central Asian countries are said to be not as prosper as the West countries is because हमारे यहाँ पे ना, uh, we don't have equality of gender, right? तो कई बार ऐसा होता है कि there are a lot of female, uh, pe-, people who have a capacity to do a lot of great things, but क्योंकि उनके जेंडर के कारण उन्हें रोक दिया जाता है, you know, you should not go out. Maybe they, they were able to do great things, but they ended up in the kitchen. वैसे ही there are other areas, you know, कुछ एरियाज बहुत पिछड़े हुए हैं, प्रिजुडाइजेस हैं लोगों को लेकर, तो, अ, बैकवर्ड क्लासेस हैं, अ, अ, कास्ट है हमारे यहाँ पे, अ, अछूत जो होते हैं, जिनसे अभी भी वो जो ये पुराने समय की you know caste system, वर्णा सिस्टम है, उसकी कुछ यू नो, अ, डिफरेंसेस अभी भी बचे हुए हैं और people actually don't like working with them. And हमारे यहाँ तो आज भी मैंने कई बार देखा है कि लोग सरनेम पूछते हैं, and I use to wonder कि नाम के बाद सरनेम क्यों पूछते हैं, but there are people asking for surname because they want to know the caste, and they actually even though they might not say it, but they do differentiate between people. तो जितना ज़्यादा पार्टिसिपेशन होगा उतना ज़्यादा इक्वालिटी आएगी। अगर आपको आपके कास्ट, क्लास, कलर, जेंडर के बेस के बजाय आपके इनोवेशन के बेस पे जज किया जाए तो ज़्यादा इक्वालिटी नहीं आएगी, because we have known one thing कि आपके बैकग्राउंड का या आपके, अ, कलर का या आपके जेंडर का कोई लेना देना नहीं है आपके, अ, दिमाग पे, right? You are capable of doing a lot of things irrespective of where. Even I have seen so many people, like लोग, uh, डिफरेंशिएट करते हैं डिसेबिलिटी को लेकर भी, uh, mental disability and physical uh, disability. जैसे for example there was a friend of mine, uh, she became an IAS officer and she was, uh, not, uh, she, she had I think polio or something and couldn't work. So people always, um, did not appreciate her as much in the society, but then when she became IAS officer, she did really great, great things. और सिमिलरली, uh, कई बार ना ऑटिस्टिक लोगों को देखा जाता है कि they don't have the mental capacity, पर आप सबने एक, uh, एक देखा होगा गुड डॉक्टर करके एक सीरियल आता है, उसमें you know there is a person who has, um, autism and how though even though they have issues talking, but they are then he is a very good surgeon, and there are many such places जहाँ पे people who have certain physical और mental incapability are doing great things. पर ये इक्वालिटी तभी आएगी ना जब उन्हें वो स्पेस दी जाए, राइट? अगर आप व्हीलचेयर पे हैं और आप एक ऑफिस में काम करना चाहते हैं, पर अगर उस ऑफिस में लिफ्ट या व्हीलचेयर एक्सेसिबिलिटी नहीं होगी तो you won't be able to work there. फिर चाहे आप बहुत अच्छा काम कर पाते but you can't go there. वहीं अगर सपोज करो कि उस, उस जगह पे इन्वायरमेंट अच्छा नहीं है, तो वहाँ पे अगर वुमेन जाके सेफ नहीं फील कर रही है तो then they won't work here, भले उनके अंदर फिर कितना भी स्किल हो, कितना भी इनोवेशन हो। So what happens when you bring capital formation जब होता है तो उससे economic growth एक तरीके से भी होती है कि it increases participation in equality. ज़्यादा लोग जो है पार्टिसिपेट कर पाते हैं, उनको अपॉर्चुनिटी मिलती है। तो there is a direct relationship, cause and effect relationship between human capital and formation and economic. मतलब कि क्या बोल रहा है वो कि डायरेक्ट रिलेशनशिप है कॉज का। जितना अच्छा आपका ह्यूमन, जितना ज़्यादा आप ह्यूमन कैपिटल को इंक्रीज करेंगे उतना ही ज़्यादा आपकी सोसाइटी में economic growth होगी। Now problems facing human capital in India. अब इंडिया में human capital formation में क्या क्या इश्यूज आ रहे हैं? सबसे पहले तो राइजिंग पॉपुलेशन, बहुत ज़्यादा लोग हैं, जनसंख्या बढ़ती जा रही है। ब्रेन ड्रेन जो मैंने आपको बताया कि कई सारे लोग आउट ऑफ इंडिया चले जाते हैं, specially doctors, engineers, because they want a bet to live in a better society, they want to be away from you know the problems that they are facing here. तो उनको वहाँ ज़्यादा अच्छे से फील होता है, ज़्यादा पैसा मिलता है, तो ऑब्वियसली दे चले जाते हैं वो। तो this is a brain drain. Deficient man power planning, मतलब क्या कि मैन, देखो आपने इतने लोगों को एजुकेट करा दिया पर उनके लायक नौकरियां ही नहीं है, तो वो क्या करेंगे उस ब्रेन का, वो मैन पावर का, ठीक है। तो unemployment that is one of the biggest problem कि आपने लोगों को तो खूब पढ़ा लिया पर वो लोग पढ़ लिख कर क्या कर रहे हैं उसके लिए आपने कुछ नहीं। तो आज आप देखोगे बी कॉम एक डिग्री है, इट्स बिकम सो यूजलेस, क्योंकि क्या जॉब मिल रही है बी कॉम करने के बाद आपको, जो आपको ट्वेल्थ के बाद आप नहीं कर सकते। How is it adding to you? क्योंकि हमने उस फील्ड को में आगे आपने मैन पावर का यूज़ प्लानिंग ही नहीं करी, तो वो मैन पावर वेस्ट हो गई। लॉ एंड एकेडमिक स्टैंडर्ड, अब पता है एक आपको मैं बताती हूँ कि if you want to become a teacher in India, a university professor, you can not do it with Indian university degree, very rarely it happens. जब तक आपके पास उनकी वैल्यू ही नहीं, क्योंकि उनका उतना स्टैंडर्ड नहीं है। तो कई बार अगर आपको if you want to reach some places you have to go to US और UK to get further studies, then only you will be able to. Plus legal loopholes बहुत ज़्यादा होते हैं क्योंकि लीगैलिटी पॉलिटिक्स के साथ जुड़ी हुई होती है, तो लॉ और अकेडमिक स्टैंडर्ड जो होते हैं वो भी कई बार रोक लेते हैं इंडिया में कि लोग आगे नहीं बढ़ पाते हैं, इनोवेट नहीं कर पाते हैं। So next is India as a knowledge economy. India software industry is showing big impressive records in the past decade. India में software engineering, Indian software industry जो है वो उसका एकदम से बढ़िया इंप्रूवमेंट देखा है हमने कि suddenly we have this huge tertiary market suddenly growing and creating a lot of revenue because we have so many engineers ready to work in software companies and because software companies are providing that space where they can be innovative. Entrepreneurs, bureaucrats and politicians are now advancing views on how India can transfer itself from knowledge-based economy by using information technology. कि अब सब लोग फोकस कर रहे हैं एंटरप्रेन्योर्स, ब्यूरोक्रेट्स और पॉलिटिशियन की कैसे हम इंडिया को एक नॉलेज बेस्ड इकोनॉमी बना सके। मतलब क्या कि जैसे चाइना मैन्युफैक्चरिंग हब हो गया है तो हम मैन्युफैक्चरिंग हब को जगह हम बन जाएं आईटी सेक्टर के बादशाह, ठीक है, कि हमारे यहाँ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के, क्योंकि इतने सारे लोग हैं जो इंजीनियरिंग कर चुके हैं, and if we provide them that space we can have the best IT sectors in in the world after Silicon Valley, right? So that's the idea. Uh, there is been some instances जहाँ विलेजर्स जो है वो ईमेल या फ़ोन या इलेक्ट्रॉनिक टेक्नोलॉजी वगैरह यूज़ कर रहे हैं। लाइकवाइज ई गवर्नेंस होता जा रहा है। कई सारी चीज़ें थी, मुझे याद है जब when I was in college, हमें अगर कोई प्रमाण पत्र लेना होता था कलेक्टर ऑफिस से, तो we had to first go stand in a long line and then uh, fill a form and give a lot of documents, and then they would give us a chitti, and then we and a particular date and time, then we'll go on that particular time, and then there will be one officer, फिर जो हमसे दो तीन सवाल पूछेगा, फिर उसको स्टैम्प करेगा, और फिर उसके बाद हमें एक और चिट्ठी मिलती थी, उस पर डेट और टाइम लिखा रहता था, and then you had to go again on that time to receive your प्रमाण पत्र, whether it was domicile और व्हाटएवर। तो इतना टाइम लगता था। पर आजकल we are reaching towards point where government भी एकदम बढ़िया हो गई है कि जिनके सर्टिफिकेट ऑनलाइन दे दो, अपने आप डाउनलोड कर लो। So things specially you can see passport जब आप बनाने जाते हो कि things have moved so fast, वरना पहले बहुत टाइम लगता था इन सब चीज़ों में। तो ई गवर्नेंस एक बहुत बढ़िया इंडिया में आ चुका है और उसकी तरफ ज़ोरों शोरों से काम चल रहा है। The value of IT depends greatly on existing level of economic development. ठीक है, आईटी फील्ड में, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की फील्ड में हम कितना आगे बढ़ पा रहे हैं, ये डिपेंड करता है कि हमारा प्रेजेंट इकोनॉमिक डेवलपमेंट कैसा हो रहा है। ठीक है, मतलब कि जितना ज़्यादा हम uh, अपनी कंट्री में एजुकेशन पे, हेल्थ पे काम करेंगे, उतना ही ज़्यादा हम man power, human capital provide कर पाएंगे इंडस्ट्रीज़ को, उतना ज़्यादा हम क्रिएट कर पाएंगे वो जगह जिसमें ये लोग इनोवेटिव होके और नई टेक्नोलॉजी ला सके। तो कितना हम आईटी सेक्टर में आगे बढ़ेंगे, उसकी वैल्यू आईटी सेक्टर की, इंडियन आईटी सेक्टर की बढ़ेगी, सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री की बढ़ेगी, it depends on the existing level. आज अगर हम इन एजुकेशन और हेल्थ केयर में इन्वेस्ट नहीं करेंगे तो आगे की इकोनॉमी नहीं बढ़ेगी। <clears throat> Human capital and human development. अब क्या ह्यूमन कैपिटल और डेवलपमेंट में क्या फ़र्क होता है? देखो, ह्यूमन डेवलपमेंट विकास और कैपिटल एज इन पूंजी, इन दोनों में एक इस तरीके का डिफरेंस है, यूजफुलनेस एंड वैल्यू। जैसे कि आप फॉर एग्जांपल पानी है, पानी की यूजफुलनेस है बहुत ज़्यादा, ठीक है, उसके कई चीज़ों में यूज़ हो सकता है, पर उसकी value as a resource that keeps us alive is much higher. हम जिस तरीके से पानी को बहा देते हैं, उस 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 पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो पानी की वैल्यू बहुत ज़्यादा अच्छी, क्योंकि हमारे पास अबंडेंस में है, राइट। सो ह्यूमन कैपिटल और ह्यूमन डेवलपमेंट में भी ना कुछ ऐसा ही सा फ़र्क है, वेयर ह्यूमन कैपिटल हम बात करते हैं, उसका एम जो होता है ना, वो होता है इकोनॉमी को बढ़ाना, ठीक है, आउटपुट को बढ़ाना। वेर एज ह्यूमन डेवलपमेंट होता है कि कैसे हम इंसान के रहने का जो स्टैंडर्ड है उसको बढ़ा सके, कि भाई कोई हर किसी के पास एबिलिटी हो कि वो अपना आ, दो तीन टाइम का खाना खा सके, उसको विथ प्राइड जीने के लिए स्पेस मिले, उसको अपॉर्चुनिटीज़ मिले जो उसको चाहिए, उसको रिस्पेक्ट मिले, ठीक है। तो human development and human capital कई बार एक जैसे दिखते हैं, they might sound, the concept are related and but they are not identical. कई बार इन लोकल कॉलोक्वियल लैंग्वेज कई बार ह्यूमन कैपिटल डेवलपमेंट को एक साथ यूज़ किया जाता है, but in reality they are not the same thing, they are similar concept but not the same thing. Human development is end in itself, human capital is means to an end. मतलब क्या, ह्यूमन कैपिटल मतलब हम ह्यूमन कैपिटल डेवलप करते हैं एक कारण से कि यार हमें अपनी इकोनॉमी को, indian economy को आगे बढ़ाना है, हमें इनोवेशन करना है, हमें सैलरीज और पैसा कमाना है, हमें best country in the world बनना है, हमें हाईएस्ट अर्निंग इकोनॉमी बनना है, हम चाहते हैं कि हमारे जीडीपी बढ़े, ये सब एम्स हैं। और ह्यूमन कैपिटल ना इस एम के लिए हम काम करते हैं, इस एम के लिए हम बढ़ाते हैं। But human development is in aim itself. मतलब क्या, ह्यूमन कैपिटल डेवलपमेंट किसी काम से किया जाता है, बट ह्यूमन डेवलपमेंट ही वो एंड है जिसके लिए हम काम करते हैं। And what is human development? It is based on the idea that education and health is integral part of human wellbeing, because when people have the ability to read and write and ability to read lead a long and healthy life. क्या है ह्यूमन डेवलपमेंट? कि ना सिर्फ अभी हम बात कर रहे हैं हेल्थ और एजुकेशन की, किस पॉइंट ऑफ व्यू से कि भाई हाँ जितना ज़्यादा एजुकेटेड होंगे उतना ज़्यादा पैसा कमाएंगे, जितने ज़्यादा हेल्दी होंगे उतना ज़्यादा काम कर पाएंगे, उतना ज़्यादा प्रोडक्शन कर पाएंगे। बट ह्यूमन डेवलपमेंट क्या बोल रहा है कि ये सिर्फ काम करने के लिए नहीं है, it's about being able to lead a long life. आप हेल्दी हो ना इसलिए नहीं ताकि आप ज़्यादा काम कर सको, आप हेल्दी हो ताकि आप एक अच्छी फुलफिलिंग लाइफ जी सको, आप एजुकेटेड हो ताकि आप ज़िंदगी को अच्छे से इंजॉय कर सको। So people can live a good healthy long life, a comfortable life, that's human development. वही, क्योंकि देखो आप देखो कि जिस कंट्री में और ह्यूमन डेवलपमेंट और इकोनॉमिक जैसा रिलेशनशिप ह्यूमन कैपिटल और इकोनॉमिक ग्रोथ का है, वही रिलेशनशिप ह्यूमन डेवलपमेंट और इकोनॉमिक डेवलपमेंट का है कि जितना ज़्यादा इकोनॉमिक डेवलपमेंट होगा उतना ज़्यादा लोगों को एक अच्छी सोसाइटी मिलेगी रहने के लिए। लेकिन अगेन इश्यूज होते हैं, क्योंकि कई बार हमने देखा है कि सोसाइटीज़ बहुत रिच होती है लेकिन वहाँ पे फिर भी कुछ लोग हमेशा गरीब रहते हैं। इंडिया में भी अब देखो कितना बढ़िया जीडीपी है एंड ऑल दैट, बट उसके अलावा भी कई, उसके बावजूद भी कई सारी ऐसी कम्युनिटीज़ है, सेक्शंस हैं सोसाइटी के जो not living in the best of their time, right? So human capital treats human beings as means to an end. Human capital में इंसानों को as a means to an end देखा जाता है, ठीक है। क्या है वो एंड? एंड है कि प्रोडक्शन बढ़े, पैसा ज़्यादा कमाया जाए, अच्छे से काम हो, इनोवेटिव काम हो। In this view any investment in education and health is unproductive if it does not enhance the output. अगर हम सिर्फ ह्यूमन कैपिटल के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो क्या होगा, देखो हमें पता है एक चीज़ कि एक इंसान जो फिजिकली हेल्दी है, ठीक है, फिजिकली जिसका शरीर है, उसको कोई बीमारी नहीं है, उसको अगर आप एजुकेट करो और उसको आप यू नो हेल्थ केयर दो और उसको आप प्रिवेंटिव केयर दो और उसको सारी अच्छी चीज़ें प्रोवाइड करो, अच्छा खाना एंड ऑल ऑफ दैट, तो वो आगे बढ़ के कुछ यू नो बन सकता है। और uh, एक घर में एग्जाम्पल ले लो कि आपके मान करो दो बच्चे हैं, ठीक है, एक जो आपका बच्चा है वो हेल्दी है तो उसको आप एजुकेट करा रहे हो, उसको आप बाहर भेज रहे हो, उसको आप सब अवेलेबल करा रहे हो, अच्छे से खाना खिला रहे हो, क्योंकि आपको पता है कि वो बड़ा होकर क्या बनेगा, कुछ करेगा, कोई अच्छी नौकरी मिलेगी, पढ़ लिख लेगा, कुछ अच्छा काम करेगा, and then return will get return. पर वहीं अगर आपका से दूसरा बच्चा है जो मेंटली या फिजिकली ठीक नहीं है, तो आप क्या करोगे, इस पे पैसे वेस्ट करने की क्या ज़रूरत है, मुझे पता है आगे चल के क्या ही कर लेगा, कितना ही कर लेगा। अब हो सकता है कुछ डिसेबिलिटीज़ तो ऐसी होती है जिनको ओवरकम किया जा सकता है, लेकिन कुछ डिसेबिलिटीज़ जैसे मान लो कि ओवरऑल ग्रोथ ही नहीं हुई है, आपने देखा होगा कुछ लोग हैं जो एज में बड़े हो जाते हैं पर मेंटली उनकी एज दो साल के बच्चे जितनी ही रहती है। तो अब ऐसा कोई इंसान है जो उन जिनको इतनी ज़्यादा मेंटल डिसेबिलिटी है कि वो कुछ भी नहीं कर सकते, तो what will will a family spend money on their education? No, because they don't see any output, right? But अब यही आप अगर ह्यूमन डेवलपमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से देखो तो है तो दोनों ही एक इंसान के बच्चे ना, तो ऑल्दो मैं इसमें स्पेंड कर रहा हूँ, इस स्वस्थ बच्चे में स्पेंड कर रहा हूँ क्योंकि मुझे पता है ये आगे जाके कुछ कमा के मुझे वापस देगा, बट मेरा काम इस बच्चे पे भी स्पेंड करना है ना, because even though he might not be able to give anything, but I have birthed it and I want it to have a good life. मैं चाहता हूँ कि मेरा ये जो बच्चा है जो अच्छा नहीं है, मतलब एबल नहीं है, डिसेबल्ड है किसी भी तरीके से मेंटली या फिजिकली हो, मैं उस पर पैसा डालूंगी, हो सकता है वो आगे मुझे कमा के ना दे, पर क्योंकि मैंने उसे पैदा किया है और क्योंकि मैं चाहती हूँ कि उसे एक अच्छी ज़िंदगी मिले, मैं फिर भी उसके एजुकेशन और वेलबींग पे स्पेंड करूँगी। पर अगर हम ह्यूमन कैपिटल के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो वो इस बच्चे पे स्पेंड नहीं करेंगे क्योंकि कोई आउटपुट मिलना ही नहीं है। This is the key difference between human capital and human development. <clears throat> State of human capital formation in India. India में human capital formation के क्या सिचुएशन है? Of the expenditure made for human capital formation, the one on health and education is the most important. क्या बोल रहे हैं वो कि जितना भी पैसा खर्चा किया जाता है human capital formation में, उसमें से सबसे important, सबसे main is the amount they spend on health and education. स्वस्थ स्वास्थ्य और शिक्षा में जो खर्चा किया जाता है वही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। In India expenditure on same is done by three levels of government. तो गवर्नमेंट के जो हमारे तीन लेवल हैं, state, centre, state and district, district, हाँ, उन तीनों लेवल पर इंडियन गवर्नमेंट खर्चा करती है इन दोनों चीज़ों पर, हेल्थ पर भी और एजुकेशन पर भी। Both private and public institution exist to provide these services. और हमारे यहाँ पे हमने जब इकोनॉमी के बारे में पढ़ा था, indian economy के बारे में कि कैसे how Indian economy is both you know public and private, मतलब सोशलिज्म भी फॉलो करती है, कैपिटलिज्म भी फॉलो करती है। तो उसका एक फ़ायदा ये होता है कि जो लोग जिनके पास कैपेसिटी नहीं है खुद से आ, <clears throat> खुद से वो एजुकेशन या हेल्थ को एक्सेस करने की, उनके पास उतना पैसा नहीं है या उतनी आ, क्या बोल सकते हैं ना, उनकी सोशल स्टैंडिंग उतनी नहीं है कि वो ये कर सकें, उनके लिए गवर्नमेंट पब्लिक खोल देती है और प्राइवेट अपना अलग से थ्राइव कर रहा है on people who have money. So एक ये चीज़ है कि हमारे यहाँ सिर्फ ऐसा कुछ नहीं है कि सिर्फ गवर्नमेंट ही खर्चा कर रही है, but government, public and private दोनों सेक्टर्स भर भर के खर्चा करते हैं human capital formation पे। उसके बाद expenditure on education and health makes substantial long term impact and can not be easily reversed. ठीक है, hence the government intervention is essential. Basically वो क्या बोलने की कोशिश कर रहे हैं कि देखो, अगर आपने एजुकेशन और हेल्थ पर ध्यान नहीं दिया तो इसका अफेक्ट सालों साल रहेगा और आप इसको इंस्टेंटली कुछ करके चेंज नहीं कर सकते। ठीक है, ऐसा नहीं है कि आप, आप आज एक नया स्कूल खोल दो तो सडनली आपकी एजुकेशन की सारी प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी। जो लोगों की एजुकेशन की उम्र निकल गई वो अनएजुकेटेड ही रह जाएंगे। अगर किसी को बचपन में पोलियो हो गया तो वो उसको हो गया, उसको कुछ नहीं कर सकते। अब पोलियो की दवाई देने का उसको क्या मतलब है? तो वो कहने की कोशिश कर रहे हैं कि अगर मेडिकल हेल्थ या जैसे बचपन में अगर आपने उसको प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं दिया तो the person will not grow up to its capacity, right. तो वो कहने की कोशिश कर रहे हैं कि ये इरिवर्सिबल है, एक बार अगर आपने गलती कर दी तो आप उसको एकदम से ठीक नहीं कर सकते। इसीलिए ज़रूरी है कि गवर्नमेंट हमेशा ध्यान दे कि एक स्टेट में हमेशा, एक नेशन में हमेशा एजुकेशन और हेल्थ का ध्यान रखा जाए, क्योंकि अगर आपने उस पर ध्यान नहीं दिया और बात आगे बढ़ गई तो उसको चेंज करना पॉसिबल नहीं है। Then it is essential that government should provide education and health services free of cost to people, to deserving citizens and those in the society who are oppressed. कि सोसाइटी में गवर्नमेंट को ये क्या बोलते हैं, किसी भी सरकार का ये सबसे इम्पॉर्टेंट टास्क होता है कि वो जो लोग डिज़र्व करते हैं उनको और जो लोग ऑप्रेस्ड हैं उनको फ्री एजुकेशन और हेल्थ केयर प्रोवाइड करे, क्योंकि otherwise once they are left then you can't do anything. Following are the observation, observations highlight the growth of education sector India. अब हम बात करेंगे कि इंडिया में एजुकेशन सेक्टर में क्या ग्रोथ आई है उसको लेकर। Expansion is various level of education, वो vocationalisation of secondary education. Vocationalisation क्या होता है? What does it mean? Vocationalisation मतलब जब आ, आपको ऐसे स्किल सिखाई जाती है जो आप एक्चुअली यूज़ कर सकते हो रियल लाइफ में पैसे कमाने के लिए, उन्हें वोकलाइज वोकेशनलिज्म बोलते हैं। Focus on technical, medical and agriculture education, ठीक है, ज़्यादातर तकनीकी और मेडिसिन और एग्रीकल्चर की जो फील्ड है एजुकेशन पे, उस पर ज़्यादा फोकस करना, बिकॉज ये तीनों ही बहुत इंपॉर्टेंट है from a general point of view. Medical से क्योंकि हेल्थ पे अगर हमारे पास ज़्यादा डॉक्टर होंगे तो we'll have a better health care. Technical so that we can have a good tertiary sector, and agriculture so that we can have good primary sector and we can have food security. Rural education के ऐसा ना हो कि सारे अर्बन पॉपुलेशन तो एजुकेट हो जाए पर रूरल पॉपुलेशन रह जाए। अडल्ट एंड फीमेल एजुकेशन की कई बार अगर जैसे एक लेवल तक तो गवर्नमेंट प्रोवाइड कर सकती है, लेकिन उसके बाद लोगों के अंदर खुद की चाह होनी चाहिए आगे पढ़ने के लिए, राइट। तो अगर उनकी चाह है पढ़ने की तो उनके पास वो एबिलिटी होनी चाहिए। They should be able to take loan to studies, they should be able to migrate to study, they should be able to access higher education in their field. Plus female education, क्योंकि हमारे यहाँ पे आज भी हम काफ़ी जेंडर्ड सोसाइटी है जहाँ फीमेल को आगे नहीं बढ़ाया जाता है, क्योंकि उनको घर के अंदर रखा, उनको तो क्या है झाड़ू कटका करना, क्या करोगे इतना पढ़ के, वो वाली एटीट्यूड अभी भी है हमारे यहाँ कई जगह पर। तो इसलिए उसकी फील्ड में भी बहुत हमने देखा है कि इम्प्रूवमेंट हुआ है। टोटल लिटरेसी कैंपेन की हमारी टोटल लिटरेसी कैंपेन, लिटरेसी और एजुकेशन में पता क्या फ़र्क है? Please write in the comments and tell me कि लिटरेसी और एजुकेशन में क्या फ़र्क होता है, क्योंकि हम एजुकेशन देना अलग बात होती है और लिटरेट होना अलग बात होती है। तो हम एक लेवल पे ये भी कोशिश कर रहे हैं कि हम हायर एजुकेशन प्रोवाइड करें, बट वहीं हम लिटरेसी पे भी काम कर रहे हैं कि एक बेस लिटरेसी हो जाए। So tell me, is a literate person educated और is it, is there any difference between being called educated and literate? Now let's talk nineteen facts की बात करते हैं। 1952 से 2014 के बीच में जो एक्सपेंडिचर गवर्नमेंट करती है, परसेंटेज ऑफ uh, उसका, उसके बारे में बता रहे हैं कि कितना किया है। Percentage of total government expenditure, total government जो खर्चा कर रही है एक साल में उसका कितना परसेंटेज खर्चा होता है। तो हमने देखा कि 1952 में 7.96 था यूनिट और वहीं 2014 में 15.7 था, तो ऑलमोस्ट डबल है ना। उसके अलावा जीडीपी, ये तो हो गया टोटल एक्सपेंडिचर कि गवर्नमेंट जितना खर्चा कर रही है उसका कितना परसेंटेज है, और दूसरा वाला आप देखोगे is the percentage of GDP कि जितना गवर्नमेंट ने कमाया है, टोटल प्रोडक्शन हुआ है, सॉरी <clears throat> जो, क्योंकि ये हमको बताता है गवर्नमेंट ने कितना खर्चा किया, पर ये हमें बताता है कि पूरे सोसाइटी में कितना खर्चा किया गया है। तो वो आप देखोगे जो जीडीपी का परसेंटेज है वो 0.64 था 1952 में, उससे बढ़कर 4.13 हो गया 2014 में, है ना। तो काफ़ी significant improvement in education. In 2014-15 the per capita public expenditure on elementary education differs considerably across the state. लेकिन एक चीज़ उन्होंने बोली है कि देखो इवन दो चेंज तो बहुत हुआ है, लेकिन चेंज अलग अलग एरिया में अलग अलग हुआ है। जैसे फॉर एग्जांपल हिमाचल प्रदेश में पर कैपिटा पब्लिक एक्सपेंडिचर 2014-15 में हिमाचल प्रदेश में हुआ है 34,651 रुपीज़, वहीं बिहार में 4,088 रुपीज़। तो इससे क्या हो रहा है, इस मतलब इसका क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं कि भाई इम्प्रूवमेंट तो हुआ है लेकिन हर जगह सेम नहीं हुआ है all over India. This leads to difference in education opportunities and attainment across the state. तो क्या हो रहा है कि कहीं पे बहुत एजुकेशन अच्छा है तो इम्प्रूवमेंट जल्दी हो रहा है, फास्ट हो रहा है, कहीं पे, आ, कहीं पे क्योंकि एक्सपेंडिचर कम है तो वहाँ ज़्यादा इम्प्रूवमेंट नहीं हो पा रहा है। It leads to a lot of problem. देखो जनरल स्टेट, अगर स्टेट के अंदर डिफरेंस है एजुकेशन में तो क्या होगा, वो स्टेट आगे जाकर अच्छे से परफॉर्म नहीं करेगी। अगर कोई भी स्टेट इंडिया में परफॉर्म नहीं करेगी तो क्या होगा, दूसरी स्टेट्स को उन, उसको हेल्प करना पड़ेगा, राइट। अगर जैसे अगर हो सकता है कि कोई एक स्टेट बहुत अच्छा रेवेन्यू नहीं जनरेट कर रही है तो दूसरी स्टेट जो रेवेन्यू जनरेट कर रही है वो फ्लो करता है उस स्टेट की तरफ, क्योंकि सरकार तो सब जगह डेवलपमेंट बराबर करेगी ना, because for a government, for a state, all citizens are equal, चाहे वो बिहारी हो या तमिलनाडु से हो या सिक्किम से हो या दिल्ली से हो, उनको क्या फ़र्क पड़ता है। पर लेकिन अगर स्टेट अच्छे से परफॉर्म नहीं करेगी तो जो हम कमा रहे हैं दूसरे स्टेट्स में वो उसकी तरफ पुल होगा। तो यहाँ पे वो क्या बोलने की कोशिश कर रहे हैं कि एजुकेशनल जो अपॉर्चुनिटीज़ है वो डिफ्रेंशिएट करेगी और जो स्टेट का जो वैल्यू है, जो डेवलपमेंट है इंडिपेंडेंट स्टेट का, वो पीछे हो जाएगा। The education commission had recommended at least 6% of the GDP, जो हमने देखा अभी 4 पॉइंट समथिंग है। क्या एजुकेशन कमीशन जो है उन्होंने क्या बोला कि एटलीस्ट 6% होना चाहिए, ठीक है, मतलब, अ, गवर्नमेंट को अपने जीडीपी का 6% कम से कम इस्तेमाल करना चाहिए एजुकेशन पे, to see visible noticeable growth. अगर आप चाहते हो एक सिग्निफिकेंट ग्रोथ देखना तो 6% खर्चा करो। In December 2002, the government of India through 86th Amendment of the Constitution India made free and compulsory education a fundamental right to children be-, uh, between the age 6 and 14. क्या किया इंडियन गवर्नमेंट ने इसके लिए? उन्होंने कहा कि हम, अ, 86th अमेंडमेंट करा 2002 में और कहा कि चार से छः से 14 साल की उम्र के सारे बच्चों को फ्री एजुकेशन मिले, ये उनका हक है, ठीक है, ये, ये मतलब फंडामेंटल राइट है ये उनका कि उन्हें, अ, ये एजुकेशन दी जाए। मतलब क्या कि government has to make sure that they are getting they are getting educated. और उसके, उसके चक्कर में और भी चीज़ें हुई कि जैसे, अ, चाइल्ड लेबर को अबॉलिश करना, राइट, और लोग जो अपने बच्चों को एजुकेशन नहीं देते थे because they felt it was not necessary, ये उन पे भी फोकस करेगा, right. Many people use to take out their kids, specially female kids, कि क्या करोगे पढ़ के आगे। तो अब क्योंकि उन्होंने एक जनरल राइट बता दिया, बना दिया है, तो हर बच्चे का हक है कि उसको ये मिले। So that means it will increase the total literacy. Government of India in year 1998 appointed the Tapas Majumdar Committee, which estimated an expenditure of around 1.37 lakh crore over 10 years. क्या बोला उन्होंने कि इतना खर्चा होना चाहिए अगले, तो 1998-99 से 2006 के साथ में। The desired level of expenditure uh, on education is 6% of the GDP, but the current level is 4%, a little over 4%. तो उन्होंने जो एक्सपेक्ट किया था कि ये इतना 1.37 करोड़ होना चाहिए अगले 10 सालों में, ये जो है ये अपना 6 पॉइंट तक नहीं पहुंचा था, कहीं 4 पॉइंट तक रह गया। It is necessary to reach 6 level which is considered must for the coming years. कि अगर हमने, हमारी गवर्नमेंट ने अपनी एजुकेशन पे 6% जो, अ, मिनिमम एक्सपेक्ट किया जा रहा है वो नहीं खर्चा किया ना, तो इसके इम्पैक्ट हमको फ्यूचर में दिखेंगे। कि जैसे हमने देखा कि ये जो एक, अ, ह्यूमन कैपिटल ग्रोथ होती है ना, उसका एकदम से नहीं दिखता है कि आज इन्वेस्ट किया कल प्रॉफिट आ गया। उसका प्रॉफिट जो होता है ना, वो उसका आउटकम वो अगले 10 साल, 20 साल, 30 साल में दिखता है। तो वो कहने की कोशिश कर रहे हैं कि अगर हम चाहते हैं कि हम वर्ल्ड लेवल पर अपने देश की और अपनी सोसाइटी की वो बना सके तो एटलीस्ट 6% हमें खर्चा करना चाहिए, but currently we are just doing 4%। अब यहाँ पे कुछ, अ, एजुकेशन अटेनमेंट इंडिया की बात करिए कि कितना एजुकेशन है, what is the adult literacy rate, ठीक है। द नाइनटीन नाइन्टीज़ में 60 मेल का 61 था और फीमेल का 37 था। 2000 में 68 बढ़ के 68 हुआ, पर देखो 1990 से 2000 के बीच में इतना ज़्यादा डिफरेंस नहीं आया जितना, नहीं ऑलमोस्ट सेम ही है, हाँ ठीक है। उसके बाद, अ, फीमेल देखो काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है 45 से 54, लेकिन अभी भी see the difference, there is huge difference, मतलब half of the female population is still an adult illiterate. Primary completion की प्राइमरी एजुकेशन उन्होंने कंप्लीट करी, मेल 1990 में 98 था, लेकिन अब जाके वो 2005-10 में 96 हो गया, which is a really good number. Means at least 96% of the male members are completing their primary education, whereas it's reached 95 in female, which is great. मतलब प्राइमरी एजुकेशन में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, both male and female are reaching that level. But youth literacy, youth literacy हम, हम बात करें थोड़ा हायर लेवल की, उसमें देखो तो फिर वही थोड़ा सा, अ, फॉल है कि 2000 से लेकर 2010 के बीच में तो काफ़ी बढ़िया जंप है, बट बिटवीन 1990 एंड 2000 कुछ खास यहाँ पे मतलब थोड़ा सा ही इम्प्रूवमेंट है। फीमेल देखो अभी भी यहाँ पे भी इम्प्रूवमेंट है, यहाँ पे भी इम्प्रूवमेंट है, बट टोटल में अभी भी हम कुछ 14 पॉइंट्स पीछे हैं, right. So we are seeing the numbers are telling us that females are not as getting as much educated as we would expect. Growth है पर अभी भी ज़रूरत है और काम करने की। Education is still challenging proposition. शिक्षा में अभी भी बहुत सारी चुनौतियां हैं in with respect to future, you know, the propositions that are made about the growth of education. Education system in the country which along with the following fact makes education still a challenging proposition. इन कारणों के कारण आज भी जो ग्रोथ है एजुकेशन की, जो वो है, अ, ह्यूमन कैपिटल की, वो थोड़ी सी चैलेंजिंग है। Illiteracy, there are still people who are illiterate, right? Inadequate vocationalization means आप पढ़ तो लेते हो लेकिन आप उस पढ़ाई हुई चीज़ को यूज़ करने में बहुत डिफरेंस है, मतलब कि वो चीज़ें नहीं पढ़ पाते हैं जिससे एक्चुअली वो यूज़ करके, अ, पैसा कमा सकें। जेंडर बायस है, ठीक है, देर आर पी, देर, हमने ऑलरेडी बात कर ली है कि there are reasons why many times people don't put as much. जो हमने एग्जाम्पल लिया था ना कि आपके परिवार में दो बच्चे हैं, एक है वो स्वस्थ है, दूसरा स्वस्थ नहीं है, तो आप वो नहीं स्वस्थ वाले बच्चे पे ज़्यादा पैसा नहीं खर्चा करोगे अगर आपको पता है कि उसका कोई आउटपुट नहीं मिलेगा। कुछ ऐसी ही सोच लोगों में फीमेल्स को लेकर भी है। लो रूरल एक्सेस लेवल, हम अभी तक वो लेवल रूरल एरिया में नहीं, आप, आप अगर कभी जाएंगे यूरोप में तो वहाँ पे ना there is not a lot of difference between rural area and urban area in terms of education in, in many other facilities, but India में वो बहुत अभी भी स्टार्क है। आप शहर में रहते हो तो आपको प्राइवेट स्कूल्स हैं, सब कुछ सिखाया जा रहा है, एवरीथिंग इज एक्सेसिबल, बट वहीं गांव है जहाँ लाइट भी नहीं आती है, हज़-, एक एक घंटा चल के स्कूल जाना पड़ता है। प्राइवेटाइजेशन, अब प्राइवेटाइजेशन से ये प्रॉब्लम है कि people make education a business. One of the issues with privatization is businessification of education. वहाँ कि जो जितना ज़्यादा पैसा देगा उतना बढ़िया एजुकेशन मिलेगी। और दूसरा एक प्रॉब्लम होता है प्राइवेटाइजेशन से कि बायस होता है कि भाई कई लोगों को लगता है कि प्राइवेट स्कूल में ज़्यादा अच्छी एजुकेशन दी जाती है as compare to government school. तो privatization itself is a issue. Low government expenditure और एजुकेशन, हम देखा जो हमें एक्चुअली करना चाहिए सिक्स परसेंट की जगह हम बस चार परसेंट कर रहे हैं, which is again the less you spend on it the less you will get in future, right? अगर आप कम खर्चा करेंगे human capital formation में तो आपको आगे चल के भी उसका आउटपुट कम ही मिलेगा। The spread of education and health services across different sectors of the society should be ensured to stimulate, uh, to simultaneously attain economic growth equality. अगर आप चाहते हो कि simultaneous economic growth हो, मतलब कि पूरे देश में economic growth हो और सब जगह बराबर हो, तो इसलिए ज़रूरी है कि जो एजुकेशन और हेल्थ सर्विसेज है वो सिर्फ एक जगह पे प्रोवाइड ना की जाए। You cannot have an economy, uh, with hundred percent of its growth where it's using hundred percent of its human capital if you are only educating and giving health services in private, uh, in urban area. अगर आप अपने रूरल एरिया को कम्प्लीटली छोड़ दोगे तो आप, आप अपनी आधी पॉपुलेशन को, विच इज़ फीमेल, उनको ध्यान नहीं दोगे उनके एजुकेशन पे, तो you will not be able to achieve you know the highest level of, uh, growth. तो इसलिए ज़रूरी है कि सारे पहलुओं को, सारे टाइप के लोगों को, जो यू नो बैकवर्ड, uh, ट्राइब्स हो गई, uh, scheduled caste, uh, other backward classes, women, rural, all these places, all these, uh, communities that have been disadvantageous, जिनके सोसाइटी में डिसएडवांटेज है, उनके साथ और अक्रॉस द सेक्टर आपको डेवलपमेंट करना होगा एक साथ, तब जाके आपको economic growth मिलेगी, इक्वालिटी मिलेगी। India has a rich stock of scientific and technical man power, है ना। हमारे पास साइंटिफिक और टेक्निकल मैन पावर का बहुत बढ़िया स्टॉक है in the world. So capacity तो बहुत है। To need, the need of the hour is to better quantitatively and provide such conditions so that they are utilized in India. ठीक है, अब हमारे पास मैन पावर तो है, टेक्निकल और साइंटिफिक दोनों है, ठीक है, काफ़ी सारे एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स खुल चुके हैं, इसलिए कई सारे इंजीनियर्स हैं हमारे पास, कई सारे यू नो लोग हैं जो एटलीस्ट ग्रेजुएशन कर चुके हैं। तो लेकिन अब ज़रूरी ये है कि इन, अब उसमें ना ब्रेन ड्रेन ना हो, ताकि ये लोग अच्छी नौकरी की खोज में आउट ऑफ इंडिया ना चले जाएं। इसलिए ज़रूरी है कि इंडिया फोकस करे कि कैसे हम इन मैन पावर को हम यहीं पर ऐसी कंडीशन प्रोवाइड कर सकें, provide such condition that they are utilized in within India, कि ऐसी उनको सिचुएशन दे, ऐसी उनको कंडीशन दे, अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड करे कि वो इंडिया में ही रह सके और बाहर ना जाए, है ना। That is something that needs to be focused on. If you have any questions related to this topic, please write in the comments and I will surely answer them in the next class. I hope you enjoyed this class. Thank you so much for listening. Have a nice day. Bye.